Hello guys, welcome again to my YouTube channel. My name is Manish Gupta and you are watching BSCG Lectures. तो गाइस जैसा कि आप सभी को मालूम है BEVAE-181 आपका सब्जेक्ट कोड है एंड then Environmental Studies आपके बुक का नाम है। और आज हम यूनिट 8 स्टार्ट कर चुके हैं, यानी Forest Resources के बारे में आज हम आपको बताने जा रहे हैं। फॉरेस्ट से हमें क्या-क्या रिसोर्सेज मिलते हैं उसके बारे में हम जानेंगे, समझेंगे और थोड़ा सा एनालिसिस करेंगे। Then उसके बाद आप क्या कर सकते हैं, हमारे TELEGRAM Channel को सब्सक्राइब कर सकते हैं। For more updates you can subscribe our TELEGRAM Channel at the rate bio lecturer. ठीक है, लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा, आप वहाँ पे जाके सब्सक्राइब कीजिए। Then उसके बाद जैसा कि मैंने बता दिया कि हमने Unit 5 जो है स्टार्ट कर दिया है और Unit 5 में हमारा Forest Resources हमारा टॉपिक रहने वाला है। Then उसके बाद हम देख लेंगे यहाँ पे स्ट्रक्चर, हमें क्या-क्या चीज़ पढ़ना है, क्या-क्या चीज़ हमें नहीं पढ़ना, लगभग हमें सारी चीज़ों को कवर करना है। ठीक है, तो सबसे पहले हम इंट्रोडक्शन जानेंगे इस चैप्टर के बारे में। Then उसके बाद हम फॉरेस्ट को एज ए रिसोर्सेज हम देखते हैं तो then उसको हम समझेंगे, and deforestation cause and consequences के बारे में समझेंगे, कॉजेज ऑफ डिफॉरेस्टेशन क्या है, कॉन्सिक्वेंसेस ऑफ डिफॉरेस्टेशन क्या है, और इम्पैक्ट जो है माइनिंग, डैम बिल्डिंग, एनवायरनमेंट पे क्या पड़ता है, एंड फॉरेस्ट बायोडाइवर्सिटी के बारे में भी हम जानेंगे, और जो इफेक्ट है ट्राइबल पॉपुलेशन पे, जो उनके अधिकार पे, राइट्स पे पड़ता है, उनके बारे में भी हम जानेंगे। कंजर्वेशन और मैनेजमेंट Forest Resources के बारे में भी हम थोड़ा बहुत समझेंगे। तो यहाँ हमारा इंट्रोडक्शन, तो इंट्रोडक्शन स्टार्ट करने से पहले जाइए फटाफट हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, बेल आइकन बटन को प्रेस कर दीजिए ताकि हमारी videos की जो नोटिफिकेशन है वो आपको टाइम टू टाइम मिलती रहे। और रही लाइक की बात, तो then आप पूरा वीडियो देखिए, then उसके बाद हमारे वीडियो को लाइक भी जरूर करिएगा अच्छा लगे तो। Then उसके बाद हम बता दें, जैसे कि प्रीवियस यूनिट में हमने क्या है लैंड एंड वाटर रिसोर्सेज के बारे में पढ़ा। Then आज हम प्रेजेंट यूनिट में हम क्या है फॉरेस्ट को एज ए रिसोर्स, रिसोर्सेज के, अ, तरीके से हम उसको पढ़ेंगे। ठीक है, तो then क्या है, ये जो है हमारा just a social science text book में हमने जैसे कि पढ़ा है कि अर्ली ह्यूमंस क्या होते हैं, बेसिकली, अ, वॉन्डरर्स होते हैं ना, जंगल में घूमने वाले होते हैं, जस्ट जैसे आदिवासी होते हैं ना। अ, वैसे तो आज के समय में हम आदिवासी कहते हैं, लेकिन वो क्या होते हैं, वॉन्डर, वॉन्डरर्स होते थे। ठीक है, नोमेडिक टाइप फॉलो करते थे। ठीक है, नोमेडिक कल्चर कहें या नोमेडिक, अ, रहन सहन होता था उनका। ठीक है, अ, <clears throat> एक जगह से दूसरे जगह, एक दू-, जगह से दूसरे जगह खाते थे, बंजारे टाइप, है ना। अ, तो देखिए क्या खाना बदोश, हाँ खाना बदोश की तरह। तो then क्या है ये, वो अपने फूड के लिए, क्लॉथिंग के लिए, शेल्टर के लिए वो फॉरेस्ट पे डिपेंडेंट होते थे, है ना, फॉरेस्ट से वो कलेक्ट करते थे। एंड then उन्होंने क्या करा, जैसे ही वो लाइफ उन्हें स्ट-, मतलब एक तरीके से स्टार्ट करा, तो उन्होंने अपने लाइफ को सेटल किससे करा, अ, फॉरेस्ट को क्लियर करके। ठीक है, उन्होंने जो, जो भी सेटलमेंट बनाया वो क्या है, फॉरेस्ट को क्लियर करके बनाया। तो जो लाइफ है आपका still highly dependent on forest, जैसे कि हमें मालूम चल रहा है यहाँ पे देख के कि भाई जो लाइफ है आप हमारा वो काफी ज्यादा आपका क्या है फॉरेस्ट पे डिपेंडेंट होता है सिंबॉलिक मैनर में, है ना। और इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन में तो आपका एटीन सेंचुरी में क्या हुआ कि ह्यूमन बीइंग ने काफी ज्यादा फॉरेस्ट को एक्सप्लॉइट करा, एकदम रूथलेसली एकदम एक्सप्लॉइट करा, और इसका नेगेटिव इंपैक्ट हमारे अर्थ पे और एनवायरनमेंट में भी हमें देखने को अभी मिल रहा है। तो इस यूनिट में हम डिस्क्राइब करेंगे economic, ecological and socio cultural सिग्निफिकेंस के बारे में फॉरेस्ट के। एंड उसके बाद और भी बहुत सारे टॉपिक हैं अलग अलग सेक्शन में जिसमें हम एक्सप्लेनेशन करेंगे various causes and consequences of deforestation के बारे में, और present followed the some selected के स्टडीज को भी हम क्या है स्टडी करेंगे। देन उसके बाद एक और सेक्शन है जिसमें हम मेथड ऑफ कंजर्वेशन के बारे में पढ़ेंगे, मैनेजमेंट ऑफ फॉरेस्ट है ना, मैन ऑफ क्या है method of conservation and management of forest के बारे में हम पढ़ेंगे, रिसोर्सेज के बारे में भी पढ़ेंगे। तो देन क्या है इसके आउटकम्स हमें क्या-क्या मिलने वाले हैं, तो देन हमें मालूम चलेगा कि सिग्निफिकेंस ऑफ रिसोर्सेज क्या-क्या हो सकता है, एंड एक्सप्लेन करेंगे हम causes and consequences of forest deforestation का, एंड एनालाइज करेंगे impact of mining, dam building and other developmental activities, environmental forest and biodiversity. Then highlight करेंगे कुछ इंपैक्ट का जो कि आपका क्या है माइनिंग हो गया, डैम हो गया, डैम बिल्डिंग की वजह से या फिर अदर डेवलपमेंट एक्टिविटीज के कारण क्या है फॉरेस्ट क्या हो रहा है, अ, मतलब जो भी उसको नुकसान पहुँच रहा है, और वहाँ के जो रहने वाले पीपल हैं, फॉरेस्टेड पीपल जिसे हम ट्राइब वगैरह भी कहते हैं, आदिवासी कहते हैं, उनके राइट्स को किस तरीके से नुकसान पहुँच रहा है उनके बारे में हम समझेंगे। देन उसके बाद किस तरीके से हम कंजर्व और मैनेज कर सकते हैं, मैनेजमेंट कर सकते हैं Forest Resources का, ठीक है। तो ये सारे हमारे आउटकम्स मिलने वाले हैं इस चैप्टर को पढ़ने के बाद। देन हम आ जाते हैं फॉरेस्ट एज ए रिसोर्सेज पे। तो देखिए क्या है फॉरेस्ट आपका एज ए रिसोर्स कैसे होता है। तो देखिए क्या है हमारा जो फॉरेस्ट एक तरीके से ट्रेजर है, खजाना है, इसमें वाइड वैरायटी ऑफ कमोडिटीज मिल जाएगा, जो भी आपके जरूरत के सामान है सभी मिल जाएंगे। जैसे कि आपका टिम्बर, टिम्बर यानी लकड़ी हो गया, फ्यूल हो गया, वुड हो गया, फोडर हो गया, है ना, चारा हो गया, फाइबर हो गया, फ्रूट हो गया, हर्बल ड्रग्स हो गए, है ना, कॉस्मेटिक, मैनी, मतलब जितने भी रॉ मटेरियल चाहिए वो सारे इंडस्ट्री के आपके क्या है फॉरेस्ट से हमें मिल जाता है। वैरायटी ऑफ मैमल्स भी वहां पे मिल जाएंगे, बर्ड्स भी मिल जाएंगे, है ना। और क्या है लिविंग रिसोर्सेज भी आपको काफी ज्यादा यूजफुल होते हैं हमें। देन उसके बाद क्या है फॉरेस्ट एक ग्रेट रोल, अ, क्या करता है, प्ले करता है सॉइल फॉर्मेशन में, क्योंकि आपका स-, जो फॉरेस्ट होता है उसको छ-, छेड़ा नहीं जाता, वहां पे किसी तरह कंस्ट्रक्शन नहीं होता, तो देन क्या होता है वहां पे सॉइल फॉर्मेशन लगातार होता रहता है। देन वाटर कंजर्वेशन और क्या है रीजनरेशन ऑफ ऑक्सीजन के लिए भी काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट होता है, इनकी वैल्यू काफी ज्यादा हाई होती है। जैसे कि क्या है आपका ट्री जो है फिक्स करता है सी ओ टू को, है ना, जो भी बायोमास है, है ना, ट्रांसपिरेशन के थ्रू जो भी होता है, अ, तो उन सबको मॉडरेट करना, क्लाइमेट को मॉडरेट करना, ये सारा काम आपका क्या है फॉरेस्ट के द्वारा होता है। तो देन इसमें कह रहा है कि can you imagine what would you happen if forest does not exist in the world. तो आप क्या एक बार सोच, सोचिए, एक बार इमेजिन कीजिए जस्ट कि क्या है पूरी दुनिया में अगर फॉरेस्ट ना होता तो क्या होता, है ना। तो as mention above it perform certain functions which are directly observe, ठीक है, विच कैन डायरेक्टली ऑब्जर्व, मतलब वैसे वैसे चीजें होते हैं जो कि क्या है हम डायरेक्टली जिसे ऑब्जर्व आज कर रहे हैं वो चीज नहीं हो पाता है ना। कुछ ऐसे फंक्शन है which can not be directly observe like purification of air. हाँ, जस्ट इसमें ये कह रहा है कि भाई कुछ ऐसे फंक्शंस होते हैं जिन्हें क्या है हम ऑब्जर्व कर पाते हैं, है ना, और कुछ ऐसे फंक्शन होते हैं जिसे हम डायरेक्टली ऑब्जर्व नहीं कर पाते, जैसे कि हमारा हवा जो प्योरीफाई हो रहा है, जस्ट अगर हमारे आसपास पेड़ रहेगा तो देन वो क्या है सी ओ टू को क्या करेगा, इंटेक करेगा एंड देन ऑक्सीजन को बाय प्रोडक्ट छोड़ेगा, ठीक है, ट्री, तो देन उससे क्या होगा, हमारा हवा जो होगा प्योरीफाई होगा, है ना, एयर क्या होगा प्योरीफाई होगा और कार्बन सिंक कर लिया जाएगा। तो ये सारी चीजें ऐसी चीजें हैं जो कि हमें दिखती नहीं है, बट ये क्या है हमारे आसपास जो फॉरेस्ट रीजन में आपका क्या है, ये काम चलता रहता है। देन यहाँ पे फॉरेस्ट सपोर्टर ऑफ लाइफ यहाँ पे लिखा है, जैसे कि नील गाय लिखा है, एंटीलोप कल्फ है ना, काफ, तो काफी यहाँ पे एनिमल्स मिलेंगे। एलिफेंट जो फीड कर रहे हैं येलो बार्क है ना, यहाँ पे देख रहे होंगे येलो छाल है यहाँ पे, आ, क्या है ये, अकेकिया, अकेकिया ट्री है ये, ठीक है। तो इसके छाल पे किस तरीके से फीड कर रहे हैं, तो यहाँ पे बहुत ब्रॉडली मेंशन किया गया है इसके फंक्शन को कि भाई किस तरीके से हम क्या है, आ, पेड़ हमारे लिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है ना। कैटेगराइज किया गया है थ्री मेजर हेडिंग में, पहला इकोनॉमिक, इकोलॉजिकल एंड तीसरा सोशल है। इकोनॉमिक, इकोलॉजिकल, सोशल, याद रखिएगा इकोनॉमिक, इकोलॉजिकल, सोशल। तो सबसे पहले हम इकोनॉमिक सिग्निफिकेंस के बारे में बात करेंगे कि भैया इसका इकोनॉमिक के लिहाजे से किस तरीके से इसका सिग्निफिकेंस है या किस तरीके से इंपॉर्टेंट है। तो सबसे पहले आपका फॉरेस्ट जो होता है वो लार्जेस्ट अवेलेबल रिन्यूएबल रिसोर्सेज होता है हमारे प्लेनेट पे, यानी ये क्या है लगातार रिन्यू खुद को करता रहता है और एक तरीके से प्रोवाइड करता है वाइड वैरायटी ऑफ गुड्स हो गया, सर्विस हो गया, है ना, जो कि आपका फूड के साथ होता है पूरा का फूड, फूडर और फ्यूल, ये सभी चीजें आपको क्या है आपको फॉरेस्ट से मिल जाती हैं। वुड का जो यूज होता है आपका घर बनाने के लिए, फर्नीचर बनाने के लिए, मैचेस बनाने के लिए, प्लग बनाने के लिए, है ना, प्लग जस्ट वो कुल्हाड़ी होता है ना, कुल्हाड़ी, हल, हल, हल बनाने के लिए, है ना, जस्ट इस टाइप का हल होता है, हल बनाने के लिए, ब्रिजेस बनाने के लिए, बोर्ड बनाने के लिए, तो काफी ज्यादा यूज होता है। फॉरेस्ट प्रोडक्ट में आपका क्या क्या आ गया, तो टेनिस आ गया, टेनिस आ गया, या गम्स हो गए, स्पाइसेस हो गया, वैक्सेस हो गया, मोम, है ना, हनी, मस्क, ये सारी चीजें आपको क्या है आ, छुपे होते हैं ये फ्लोरा से, है ना, जो स्पेसिफिक एरिया में पाए जाने वाले प्लांट्स होते हैं उनमें क्या होते हैं, ये छुपे हुए होते हैं, काफी सारे सामान यहाँ पे मिल जाते हैं। देन फौना भी, फौना के पास भी होते हैं बहुत सारे। तो देन यहाँ पे फ्रूट हो गया, लीव हो गया, रूट हो गया, ट्यूबर हो गया, ये सारे जो प्लांट फॉर्म है ये जस्ट अ फूड की तरह हम क्या, क्या है फॉरेस्ट ट्राइब द्वारा यूज किया जाता है। फॉरेस्ट ट्राइब यानी जंगल, जंगली आदिवासी, जंगली आदिवासियों द्वारा, ठीक है, जंगली आदिवासियों द्वारा इनका यूज किया जाता है। देन वुड हो गया, बाम्बू हो गया, इसका पल्प जो है यूज किया जाता है manufacturing of paper and rayon, rayon, ठीक है, रेयन बनाने के लिए या फिर क्या है पेपर बनाने, रेयन जस्ट सिंथेटिक, सिंथेटिक तो नहीं कहेंगे क्योंकि यहाँ पे देखिए हम नेचुरल चीजों का यूज कर रहे हैं, क्योंकि इसे मैन्युफैक्चर कर, कर रहे हैं हम तो ये हो जाएगा सिंथेटिक, ठीक है। तो रेयन बनाने के लिए, रेयन फाइबर बनाने के लिए हम बैम्बू या फिर वुड का पल्प यूज करते हैं, या फिर पेपर बनाने के लिए हम वुड या पल्प का यूज करते हैं। फ्लोरा फोना जो है फॉरेस्ट को होल्ड करता है कि यहाँ पे न्यूमरस लाइफ सस्टेनिंग प्रोडक्ट हो गया, जैसे फार्मास्यूटिकल्स, इंसेक्टिसाइड या फिर पेस्टिसाइड्स बनाने के लिए यहाँ पे सारे यहाँ पे आपको ड्रग्स मिल जाएंगे। देन उसके बाद यहाँ पे जो सब्सटेंसेज है ये क्या है, should be harvested substantially so that it can not be enhance the long term resources value of the tree. क्योंकि देखिए क्या है यहाँ पे हम क्या है लगातार इसको क्या है हार्वेस्ट करते रहते हैं, मतलब हार्वेस्ट करते रहते हैं, देन क्या होता है वो सस्टेन रहता है लंबे समय तक, है ना, uh, नहीं long term resource value of the forest. तो ये लंबे समय में एक तरीके से रिसोर्स है जो कि वैल्यू है, एक तरीके से फॉरेस्ट की वैल्यू बनाता है।
देन उसके बाद हम समझते हैं इकोलॉजिकल सिग्निफिकेंस के बारे में। तो इकोलॉजिकल सिग्निफिकेंस इसका क्या है, तो जो फॉरेस्ट है वो परफॉर्म करता है कई सारे फंक्शन को, जैसे कि ग्लोबल क्लाइमेट हो गया and supporting natural ecological system को करना है ना, ये जो भी प्रोसेसेस होते हैं जस्ट क्या होता है, जस्ट उसको मेंटेन करना, आपका पॉपुलेशन, पॉपुलेशन कह रहा, पॉल्यूशन को मेंटेन करने का काम इकोलॉजिकल सिग्निफिकेंस में आपका गिना जाता है। जस्ट फॉरेस्ट काफी ज्यादा हेल्प करता है एयर को प्योरीफाई करने में, कार्बन सिंकिंग में, तो काफी सारी चीजें हो गई। देन उसके बाद मॉडरेशन ऑफ ग्लोबल क्लाइमेट की बात करें तो देखिए क्या है, फॉरेस्ट क्या करता है, स्टेबलाइज करता है ग्लोबल क्लाइमेट को, यानी पूरे दुनिया में जो भी आपका मौसम है, क्लाइमेट है, तो देन उसको क्या है एक तरीके से मॉडरेट करना, या मैं बोलूँ स्टेबलाइज, स्टेबल करके, अ, क-, स्टेबल करने का काम क्या है, अ, फॉरेस्ट द्वारा ही किया जाता है। ये सिग्निफिकेंट मैनर में होता है, यानी काफी इंपॉर्टेंट मैनर में होता है, यानी इन्फ्लुएंस करता है। ये क्या करता है, नेचुरल साइकिल्स एक तरीके से फ्लो फॉलो करता है, जैसे कि आपका हाइड्रोलॉजिकल साइकिल हो गया, कार्बन साइकिल हो गया, जस्ट ये सारे परफॉर्म आपके फॉरेस्ट में ही अ, होते हुए मिलते हैं हमें। देन उसके बाद हमने ये भी पढ़ा है कि ये जो साइकिल है, है ना, अ, हमने स्कूल में जब पढ़ा था, तो देन क्या है, ये सारी साइकिल्स क्या है, क्या लिखा है, you have read about this cycles when you were in school. हाँ, हम जब स्कूल में थे तो हमने हाइड्रोलॉजिकल या फिर कार्बन साइकिल्स के बारे में पढ़ा, और अभी मैं, हमने जस्ट प्रीवियस चैप्टर में भी हमने कुछ इनके बारे में पढ़ा है, हाइड्रोलॉजिकल एंड कार्बन साइकिल के बारे में पढ़ा है, ठीक है। तो ऐसा नहीं है जब हम बच्चे थे तभी पढ़े हैं। देन उसके बाद क्या है, यहाँ पे spatial as well as temporal, uh, pattern होता है एक तरीके से रेनफॉल का, जो कि ग्रेटली इन्फ्लुएंस होते हैं किसके द्वारा, फॉरेस्ट। आपने देखा भी होगा अगर आपके एरिया में क्या हो, जंगल वंगल ना हो, यहाँ पे पेड़ वेड़ वगैरह ना हो, तो पेड़ ना होने के कारण क्या है, यहाँ पे हमें अट्रैक्शन भी काफी कम दिखता है, क्लाउड का फॉर्मेशन भी क्लाउड का कम दिखता है, जिसके कारण क्या है उस एरिया में बारिश कम होता है। हम राजस्थान की बात कर ले, जैसलमेर, बीकानेर या फिर जो भी यहाँ पे, अ, जोधपुर हो गया, ये सारे क्या है वैसे एरिया है जहाँ पे आपका ड्राई रीजन कहलाता है, वहाँ पे ट्री प्लांट्स काफी कम है, एंड देन उसके कारण ही आपका वहाँ पे, अ, क्या है, अ, ह्यूमिडिटी इकट्ठी नहीं हो पाती। अगर ह्यूमिडिटी होगी देन तभी तो आपका क्या है जस्ट वहाँ पे वाटर, ये क्या कहते हैं, अ, क्लाउड ठहर पाएगा, एंड क्लाउड ठहरेगा तभी बारिश होगी। तो जस्ट बारिश को इम्पैक्ट करने का काम पूरा का पूरा फॉरेस्ट द्वारा होता है। अगर जंगल नहीं होंगे तो बारिश नहीं होगी, अगर जंगल होंगे तो बारिश भी अच्छी खासी होगी। जैसे कि हम मेघालय की बात कर लें, मेघालय में काफी घना जंगल है, जिसके कारण वहाँ पे मौसिनराम हो या फिर क्या कहते हैं और एक और जगह नाम था मैं भूल रहा हूँ, तो उन सब जगहों में क्या है काफी ज्यादा बारिश भी देखने को मिलती है। खास जस्ट जंगल इम्पैक्ट ज्यादा करता है। अगर हम बात कर ले अमेज़न की, अमेज़न के जंगलों में भी क्या है काफी बारिश होती है। क्यों? क्योंकि जस्ट वहाँ पे क्या है वो जो पेड़ होते हैं वो रेन को अट्रैक्ट करने का काम करती है, एक तरीके से ह्यूमिडिटी एनवायरनमेंट में बनाए रखती है। देन बात करें how much of water retained in the soil, मतलब किस तरीके से वाटर कितना रिटेन हो जाता है सॉइल में, तो देन उसके बारे में हम बात कर रहे हैं जो हाउ मच फ्लोज अवे, और कितना क्या हो जाता है फ्लो हो जाता है, बह जाता है, सम टाइम काउजिंग फ्लड, क्या होता है कभी कभी क्या होता है ब्लड फ्लड आता है, तो क्या होता है कि also depend on tree cover. तो यानी अगर ट्री ना रहे तो एक तरीके से ट्री का कवर ना रहे तो देन क्या होगा, फ्लड के कारण काफी ज्यादा पानी हमारा क्या हो सकता है रिटेन होने की जगह क्या हो जाए, बह जाए या फिर क्या है मिट्टी को बहा के ले जाए, है ना, तो काफी समस्या होती है। सिमिलरली इसमें लिखा है forest can also influence the atmospheric carbon dioxide level, यानी हमारे एनवायरनमेंट में हमने कितना, जैसे कि अभी इंडस्ट्रियल एरा चल रहा है, काफी ज्यादा हम क्या है मैन्युफैक्चरिंग कर रहे हैं, धुआँ निकाल रहे हैं, एंड देन क्या है कार्बन डाइऑक्साइड क्या है काफी ज्यादा हमारे एनवायरनमेंट में हो जाता है। लेकिन आपने कभी सोचा है कि ये सारे कार्बन डाइऑक्साइड किधर जाते होंगे? तो जस्ट हमारे जो भी घने घने जंगल हैं, देन वो सारे क्या हैं वो कार्बन डाइऑक्साइड को क्या कर जाते हैं, एक तरीके से सोख लेते हैं, सिंक कर लेते हैं अपने अंदर, है ना, समा लेते हैं। तो देन तभी हम क्या है थोड़े बहुत कार्बन डाइऑक्साइड से प्रोटेक्ट हो पाते हैं, वरना अगर ये पेड़ ना हो तो देन क्या हो हमारी पृथ्वी को साल भर ना लगे, क्या हो वो बिल्कुल ही स्पॉइल हो जाए या फिर क्या है पूरा धरती जो है ताप तपने लग जाए, है ना, Global Warming आ जाए। तो ये सारे रीजन है। देन ट्री बायोमास जो है होल्ड करता है कार्बन डाइऑक्साइड को और उसको फिक्स्ड भी करता है। फॉरेस्ट कैसे एक्ट करता है, तो जस्ट कार्बन सिंक का एक बहुत बड़ा सोर्स है, ठीक है। वहां पे जो अवेलेबिलिटी होती है तो क्या मतलब उनके पास एबिलिटी होती है एब्जॉर्ब करने की कार्बन डाइऑक्साइड को, है ना। आप सभी को मालूम है वो जो फोटोसिंथेसिस प्रोसेस होता है जिसमें कि वो कार्बन डाइऑक्साइड को एब्जॉर्ब करके वो अपने लिए क्या बनाता है, जस्ट ग्लूकोज बनाता है, ठीक है। तो ये सारी चीजें हो गई। देन उसके बाद कार्बन सिंक जो है आपका नेचुरल और आर्टिफिशियल रिजर्वायर दोनों तरीके से हो सकता है, that accumulate and stores some carbon containing chemical and compound indefinite period, ठीक है। हम क्या कर सकते हैं, कोई भी कार्बन कंटेनिंग क्या है रिजर्वायर उसमें हम एक्यूमुलेट कर सकते हैं किस तरीके से, तो कुछ मतलब जस्ट स्टोर होता है ना, जस्ट उसमें केमिकल कंपाउंड वगैरह ऐड करके इनडेफिनेट पीरियड में हम क्या है उसको स्टोर कर सकते हैं। देन यहाँ पे लिखा है when the wood is burn, आपका जो लकड़ी जलता है जस्ट वो एटमॉस्फेयर में क्या है CO2 रिलीज करता है। तो इसका क्या होता है कि ये क्या लिखा है, this is has a direct impact on the more forest, नहीं क्या लिखा है, this has direct impact on the extent of green house effect and global warming. तो जस्ट आपका जो ये धुआं है CO2 है, ये CO2 जस्ट हमारा इंपैक्ट करता है ग्रीन हाउस इफेक्ट में, देन Global Warming इफेक्ट में। ग्रीन हाउस इफेक्ट से जस्ट एक लेयर बन जाती है कार्बन डाइऑक्साइड की, एंड देन वो क्या है कार्बन डाइऑक्साइड क्या है पेनेट्रेट कर जाता है, मतलब एक तरीके से पेनेट्रेट होने नहीं देती हीट, वो जो रेडिएशन आता है जस्ट रेडिएशन क्या है हमारे इसी आ, क्या कहते हैं एटमॉस्फेयर में घूमता रहता है, घूमता रहता है। एक, एक तरीके से हम देखें कि काफ़ी गर्म भी कर देता है। हमने बीबीवाईसीटी में काफ़ी अच्छे से इस चीज़ को पढ़ा था, बजट, हीट बजट के बारे में भी पढ़ा था हमने, काफ़ी चीज़ें पढ़ी थी, अच्छे से पढ़ी थी। देन उसके हम अदर वर्ड में कहें फॉरेस्ट जो है आपका ग्रेटर रिमूवल होता है एटमॉस्फेरिक कार्बन डाइऑक्साइड का, फोटोसिंथेसिस प्रोसेस करता है और रिडक्शन करता है ग्रीन हाउस गैसेस का, और लार्ज स्केल में अफॉरेस्टेशन जो है जो हो रहा होता है ना, तो उसमें क्या कहता है has been adopted a measure to reduce green house effect. तो हम क्या है जस्ट ज़्यादा हम लार्ज स्केल में अफॉरेस्टेशन करें या हम जंगल लगाएं तो एक तरीके से हम देखेंगे कि भाई रिड्यूस हमें ग्रीन हाउस इफेक्ट क्या रिड्यूस होता हुआ दिखेगा। देन प्रोटेक्शन कैसे कर सकते हैं हम अपने बायोडाइवर्सिटी की, तो उसके बारे में हम बताते हैं आपको। देखिए क्या होता है कि जो फॉरेस्ट है आपका ग्रेटेस्ट ग्रेटेस्ट क्या लिखा है, रिपोजिटरी होता है बायोडाइवर्सिटी का, ठीक है। देन वो क्या, जो भी आपका लैंड में पाया जाता है, as they provide ideal condition to the for the survival of the growth of living organism. एक तरीके से उसको क्या है, एक आइडियल कंडीशन चाहिए होता है अपने ऑर्गेनिज्म, मतलब, अ, उसमें जो भी लिविंग ऑर्गेनिज्म ग्रो करते हैं तो उनको एक तरीके से जंगल क्या है, उसकी जो बायोडाइवर्सिटी एक आइडियल, अ, कंडीशन प्रोवाइड कराती है। देन जो नंबर ऑफ स्पीसीज है वो क्या है आपका पर यूनिट एरिया आपका क्या हो सकता है, ग्रेटर हो सकता है किसी फॉरेस्ट में than any other terrestrial ecosystem, ठीक है। किसी भी अदर टेरेस्टेरियल Ecosystem से अगर हम जंगल की तुलना करें तो जंगलों में आपका क्या है, अ, ज़्यादा आपका क्या है, अ, मतलब नंबर ऑफ स्पीसीज वहाँ पे मिलेंगे, ठीक है, डाइवर्सिटी आपको वहाँ ज़्यादा मिलेगी। यहाँ, यहाँ पे जैसे फॉर एग्जांपल बात की गई है, जैसे ट्रॉपिकल रेन फॉरेस्ट है, ट्रॉपिकल रेन फॉरेस्ट में आपका क्या है, लगभग लगभग क्या है कि बहुत कम ही आपका कवर करके रखता है ये, यानी सेवन परसेंट जो अर्थ का लैंड है, सरफेस है, उस पर आपको क्या है, for more than fifty percent of all known species. यहाँ पे लिखा है कि भाई जो सेवन परसेंट अर्थ का जो लैंड है ना, उसके सरफेस, अ, क्या है, अ, एक तरीके से रेन फॉरेस्ट कवर करता है। एंड देन उसके बाद लिखा है but account more than fifty percent of all known species, और जितने भी पचास परसेंट जितने हम स्पीसीज को जानते हैं वहाँ पे वो कलेक्ट करता है। सोच सकते हैं कि कितना कम है ये रेन फॉरेस्ट एंड देन कितने सारे ऑर्गेनिज्म को क्या है कंटेन करता है। देन उसके बाद सिक्सटी टू परसेंट जो है ऑल नॉन प्लांट क्या है यहाँ पे आपको रेन फॉरेस्ट में ही आपको मिल जाता है। रेन फॉरेस्ट में काफी घने जंगल होते हैं। देन उसके बाद यहाँ पे लिखा है, that is why and other has been growing campaign, क्या है for a saving rain forest Amazon Nile basin, ठीक है। हम लोग मतलब क्यों कैंपेन वगैरह चलाते हैं कि भाई हमें अपनी नदियाँ बचानी चाहिए, अमेजोन बचानी है, गंगा बचानी है, नील बचानी है, तो भाई क्यों बचानी है ये, ये वाला क्वेश्चन बहुत ज़्यादा टिपिकल सा है। तो देखिए क्या है, हम क्या है ग्रोइंग अवेयरनेस, एक तरीके से हमें अवेयरनेस फैलाना होगा किसके बारे में, जो importance of and necessity of conserve biodiversity helping human being to realise the significance of forest. एक तरीके से उनको क्या है, ह्यूमन बीइंग को रियलाइज दिलाना होगा कि भाई इनका जो इंपॉर्टेंस है काफ़ी ज़्यादा होता है हमारे लाइफ में, अगर ये ना रहे तो देन हमारी क्या है बैलेंस बिगड़ जाए हमारे अर्थ का, देन हम ज़्यादा लंबे समय तक अपने अर्थ को ना संभाल पाए हैं, ऐसा सीन हो सकता है। तो काफ़ी ज़्यादा एक तरीके से इंपॉर्टेंट होता है। देन उसके बाद हमने इसमें बोला do you think this awareness और कैंपेन जो है एक तरीके से सफिशिएंट होता है, सफिशिएंट टू रेन फॉरेस्ट, मतलब इसमें बोला जा रहा है कि भाई कि क्या सच में यहाँ पे क्या है ये अवेयरनेस फैलाने से या फिर कोई कैंपेन वगैरह चलाने से क्या सफिशिएंट, uh, मतलब एक तरीके से प्रोटेक्ट हो जाता है हमारा रेन फॉरेस्ट। तो सोचिए इसके बारे में, मेरे अकॉर्डिंग तो नहीं होता है, है ना, आप लोगों के अकॉर्डिंग भी नहीं होना चाहिए भाई। अगर हम किसी को बस मुंह से बोले समझा दे तो एंड देन हमारे पास कोई ना रूल है ना लॉ है, तो हो सकता है कि लोग ना माने, है ना, क्योंकि भाई रूल एंड लॉ भी बहुत जरूरी हो, होता है, क्या कहते हैं किसी चीज को एक तरीके से कानूनी मान्यता देने के लिए। अब दूसरी चीज है कि पालन करना भी जरूरी है, क्योंकि भाई सख्ती से अगर पालन नहीं होता किसी रूल का तो देन वो रूल भी आपका बेकार है।
देन उसके बाद यहाँ पे लिखा है सी सपोर्टिंग करना नेचुरल इकोलॉजिकल सिस्टम और प्रोसेसेस को। तो देन क्या है यहाँ पे, यहाँ पे जो मेंशन लिखा था, मतलब एक तरीके से अर्लियर हमने मेंशन करा था फॉरेस्ट के बारे में, तो यहाँ पर क्या क्या परफॉर्म करता है एक्टिविटीज, तो ये जो है सारे क्रूशियल मतलब supporting ecological system and processes directly, यानी वैसे प्रोसेसेस को एक तरीके से परफॉर्म करता है, सपोर्ट करता है, जो कि एक तरीके से उसका प्रोसेस जो है डायरेक्टली देखने को मिलता है। यानी कुछ ऐसे फंक्शन है प्रोसेसेस जो कि यहाँ पे नीचे लिखे हुए हैं, देखिए क्या क्या है। तो जो फॉरेस्ट है यहाँ पे लिखा है forest check the soil erosion by preventing the action of wind, ठीक है। फॉरेस्ट जस्ट क्या है, चेक uh, कर लेता है जो सॉइल इरोजन है, जिससे क्या है प्रिवेंट, मतलब उसको किस तरीके से बचाया जाए, जो वाइंड उड़ा के ना ले जाए, तो वो सारा आपका क्या है फॉरेस्ट द्वारा हो जाता है। And water thereby the preserve the fertile top soil. अब वाटर कैसे कंजर्व होता है, तो जस्ट आपका वाटर क्या होता है, उसके ऊपर एक ह्यूमस की फर्टाइल लेयर होती है, जस्ट वो क्या है ऊपर से ट्रांसपरेट होने से वाटर को बचाती है, इवोपरेशन होने से वाटर को बचाती है। देन उसके बाद यहाँ पे लिखा है ये प्रिवेंट करता है लैंडस्लाइड और रिड्यूस करता है intensity of cyclones and flood, ठीक है। अगर मान लीजिए कि किसी जगह पे जंगल काफी सारे हैं तो वहां पे आपको क्या है काफी कम लैंडस्लाइड देखने को मिलेंगे, क्योंकि लैंडस्लाइड उसी रीजन में होता है जहां पे आपका काफी ज्यादा आपका क्या है एक तरीके से पॉल्यूशन बस पॉल्यूशन कह रहा पॉपुलेशन बसा दिया जाता है, काफी ज्यादा वहां पे कंस्ट्रक्शन एक्टिविटी होने लगती है, जिस कारण वहां पे सॉइल इरोजन देखने को मिलता है। फॉरेस्ट रिड्यूस कर देना, जंगल कम कर देना, जंगल कम होगा तो जंगल क्या करती है बेसिकली वो जड़ों को क्या है पकड़ के रखती है, मिट्टी को पकड़ के रखती है। तो अगर जंगल कम कर दिया जाए तो एक तरीके से क्या होगा, है ना, अ, स-, अ, क्या लिखा है, silting of water bodies including reservoir, जितने भी हमारे रिजर्वायर हैं या वाटर बॉडीज है, नदियां हैं, तालाब है, उसमें क्या है हमें बहुत ज्यादा गाद और मिट्टी भरता हुआ दिख जाएगा, ठीक है। देन उसके बाद क्या है यहाँ पे लिखा है फॉरेस्ट को इम्प्रूव, फॉरेस्ट क्या करता है, इंप्रूव करता है एयर क्वालिटी को एंड एब्जॉर्ब करता है टॉक्सिक गैसेस को, है ना, पर्टिकुलर मैटर। एंड इसको क्या बा-, इसके बाद क्या है ये प्रोटेक्ट करता है वाटर शेड को और इंश्योर करता है कि ये जो पेरेनियल सप्लाई जो फ्रेश वाटर का वो क्या है प्रॉपरली होती रहे, ठीक है। तो देन उसके बाद हमारा आ जाता है सोशियो कल्चरल सिग्निफिकेंस के बारे में। देन जानते हैं हम सोशियो कल्चरल सिग्निफिकेंस क्या होता है क्या नहीं होता है। तो देखिए क्या है सोशियो कल्चरल सिग्निफिकेंस। तो यहाँ पे जो ऐसा मेंशन किया गया था इंट्रोडक्शन में, इंट्रोडक्शन में जैसा कि बताया गया कि जो फॉरेस्ट होता है वो क्या है, has been part of the social and cultural ethos and since the inter क्या लिखा है, इंसेप्शन ऑफ सिविलाइजेशन, ठीक है। जो आपका भी, अ, मतलब एक सोशियो कल्चरल सिग्निफिकेंस में काफी ज्यादा योगदान है, है ना। अ, किस तरीके से नेचुरल रिसोर्सेज का या मैं बोलूँ फॉरेस्ट का योगदान है, तो यहाँ पे जो लिखा है कि जो सिविलाइजेशन है, है ना, जो सिविलाइजेशन जो है आपका क्या है, जस्ट ये फॉरेस्ट हो गया, नदी हो गया, वाटर हो गया, इसके किनारे ही डेवलप होते हुए दिखी है, ठीक है। हम्म, तो देन उसके बाद यहाँ पे और क्या लिखा है, यहाँ पे हम फाइंड करते हैं कुछ साइन हमें मिलता है, जस्ट वो हमें क्या बताता है, Such cultural bonds and even today's modern and modernistic life, ठीक है, उसके बारे में। जैसे कि अगर हम बात करें हड़प्पन सभ्यता की या मेसोपोटामियन की बात करें या फिर बहुत सारी सभ्यताएँ हैं उनकी बात करें तो वहाँ पे आपको क्या काफ़ी अवशेष देखने को मिलते हैं और उनका भी काफ़ी ज़्यादा हम देखते हैं कि जंगलों का काफ़ी उनके पे महत्वपूर्ण एक तरीके से उनको उन पे भी योगदान होता है। देन उसके बाद यहाँ पे लिखा है वी फाइंड साइन, नहीं नहीं नहीं, हाँ, this is largely because the forest have significant aesthetic, recreational and spiritual value, ठीक है। जैसे कि uh, ये क्या है कि जो फॉरेस्ट है उसकी काफ़ी ज़्यादा वैल्यू हो, चाहे एस्थेटिक हो या रिक्रिएशनल हो, यानी क्या है किसी चीज़ को दोबारा से क्रिएट कर सकें। देन उसके बाद क्या है स्पिरिचुअल वैल्यू, यानी हम हमारे जैसे कि अगर हम बात करें हमारे कई रिलीजन में भी क्या है कि पौधों का, फॉरेस्ट का, जंगल की पूजा करना काफ़ी ज़्यादा एक तरीके से मान्यता माना जाता है, वैल्यू मानी जाती है। देन उसके बाद यहाँ पे लिखा है I am sure till now you have must realise the importance of forest as a resource, ठीक है। अब आप सभी को समझ में आ गया होगा कि भाई फॉरेस्ट के रिसोर्सेज का क्यों महत्वपूर्ण, क्यों महत्व होता है इतना, है ना। आपको क्या है इसमें लिखा है कि आपको न्यूज़पेपर और क्या है बुक वगैरह पढ़नी चाहिए, टेली, टेलीविज़न वॉच करना चाहिए कि एक तरीके से आप क्लियर कर सको इस टॉपिक के बारे में किस तरीके से फॉरेस्ट और अर्बनाइजेशन हो रहा है, forest forest for urbanisation, mining किस तरीके से हो रहा है, स्टैब्लिश हो रहा है, इंडस्ट्रीज बड़े बड़े कंस्ट्रक्शन करे जा रहे हैं, डैम, रेलवे लाइन बनाए जा रहे हैं, रोड बनाए जा रहे हैं। तो क्या किसी तरीके से ऐसा तो नहीं है कि ये हमारे आ, क्या कहते हैं सॉइल को या लैंड को नुकसान पहुंचा के हमारी फ्लोरा एंड फौना को नुकसान पहुंचा के बना रहा है। तो ये सारी चीज़ों का ध्यान रखना चाहिए। एंड देन माइनिंग हो गया, ये सारी चीज़ें हो गई। एंड उसके बाद क्या है, is so high world over the world over that had started affect by the life, ठीक है। तो ये जस्ट यहाँ पे इनका क्या है, बहुत लोगों का अगर ऐसा होता है तो लाइफ इंपैक्ट होगा, है ना, इफेक्ट होगा। देन उसके बाद यहाँ पे लिखा है, यहाँ पे फॉलोइंग सेक्शन में हमें बताना है कॉजेज एंड कॉन्सिक्वेंसेस के बारे में। तो यहाँ पे पहला क्वेश्चन लिखा है जो आपका क्या होता है फॉरेस्ट होता है वो किस तरीके से एक्ट करता है कार्बन सिंक पे, कार्बन सिंक पे, यानी कार्बन किस तरीके से वो सोख लेता है उसके बारे में आपको बताना है। एंड स्टेट करना है, एक तरीके से बताना है three socio cultural significance of forest के बारे में बताना है, ठीक है। यहाँ पे तीनों को मैंने डिस्क्राइब करा था, चाहो तो आप इसको भी डिस्क्राइब कर सकते हो। Modification of global climate, production, protection of biodiversity and supporting ecological values, ठीक है। तो ये सारी चीज़ों को या फिर सोशियो कल्चरल सिग्निफिकेंस, इनको आप कर सकते हो। देन उसके बाद डिफॉरेस्टेशन एंड कॉजेज, क्या लिखा है, कॉजेज एंड कॉन्सिक्वेंसेस के बारे में हमारा टॉपिक होगा, ठीक है। जस्ट अ वेट। हाँ तो गाइज फिर से स्टार्ट करते हैं। ये deforestation and causes and consequences के बारे में हम बात कर रहे थे।
तो किस तरीके से डिफॉरेस्टेशन होता है, उसके क्या कॉजेज है एंड क्या कॉन्सिक्वेंसेज है, उसके बारे में हम समझते हैं। जैसे कि डिफॉरेस्टेशन है, बात करें तो ये किस चीज को रेफर करता है, जस्ट हम परमानेंट रिमूवल ऑफ क्या है या फिर डिस्ट्रक्शन की बात करें कि पूरी तरीके से एक तरीके से जंगल समाप्त हो जाए, है ना, एक तरह से डिस्ट्रक्शन हो जाए या परमानेंट रिमूवल हो जाए उसका, तो देन ये वाला जो टर्म है आपका डिफॉरेस्टेशन कहलाता है, जंगल बिल्कुल गायब हो जाना। जैसे कि आज के समय की बात करें, टुडे के समय की, तो देन क्या है, रफली अगर एस्टिमेट करें तो यहाँ पे जो इंडिजीनियस फॉरेस्ट है, यानी जो हमारे देश में पाया जाता है जो भी है, वो क्या है, जस्ट कवर करता है 21% क्या है, कंस्टिट्यूट्स ऑफ द अर्थ, ठीक है, अर्थ लैंड ऑफ सरफेस, ठीक है, जो भी आपके क्या है इंडिजीनियस फॉरेस्ट है, देन वो नेचुरल फॉरेस्ट है जो भी, तो वो जस्ट 21% जो है अर्थ का जो लैंड है उसको कवर करके रखता है। अगर हम बात करें according to World Resources Institute की, तो देन वो क्या बताते हैं, deforestation is regarded as one of the world's most pressing land use problem, ठीक है। डिफॉरेस्टेशन को इस तरीके से रिगार्ड किया जाता है जस्ट वर्ल्ड का वो मतलब ऐसा लैंड हो जहाँ पे क्या है काफी ज्यादा प्रेस किया जा रहा है उसको, मतलब काफी ज्यादा प्रेशर है उस पे, है ना, लैंड यूज प्रॉब्लम, यानी उसका हम इस तरीके से इस्तेमाल कर रहे हैं अपने आ, क्या कहते हैं इकोनॉमी को ग्रो करने के लिए, या मैं कहूँ बहुत ही ज्यादा हम पैसे कमाने के लिए एक तरीके से अंधाधुंध कटाई वगैरह कर रहे हैं, तो देन उससे काफी ज्यादा प्रेशर होता है। देन उसके बाद लिखा है अनदर मेजर कंसर्न क्या है कि जो रेट ऑफ जो डिफॉरेस्टेशन है वो काफी ज्यादा क्या है इंक्रीज देखने को मिल रहा है, काफी ऑकवर्ड देखने को मिल रहा है। देन उसके बाद 12 मिलियन हेक्टेयर जो फॉरेस्ट है वो क्या है क्लियर हो, हो रहा है लगातार सालाना। अगर हम बात करें 12 मिलियन हेक्टेयर क्या है जमीन जो हो रही है बंजर होती जा रही है, मैं कहूँ एक जंगल समाप्त होता जा रहा है उस पर। देन ये क्या almost of this deforestation occur the moist forest and open the woodlands of the tropics, ठीक है। और ये ज्यादातर आपके कहाँ पे, यानी यहाँ पे देखिए क्या है, almost all the deforestation occur in the, कहाँ पे ज्यादा डिफॉरेस्टेशन देखने को मिला है तो मॉइस्ट फॉरेस्ट हो गए, ठीक है, जहाँ पे काफी ज्यादा नमी होती है वो वाला एरिया हो गया। एंड देन कुछ वैसे एरिया जहाँ पे open woodland of the tropic है, है ना, उस वाले रीजन में भी काफी ज्यादा वहाँ पे क्या है डिफॉरेस्टेशन हमें देखने को मिलता है। देन ऐसा प्रिडिक्शन लगाया गया है कि ये जो डिफॉरेस्टेशन है ये कंटिन्यू रहेगा और इसी रेट से अगर चलता रहा तो जितने भी मॉइस्ट ट्रॉपिकल फॉरेस्ट हैं वो जस्ट आपके 2050 तक क्या है खत्म हो जाएंगे। सोच लीजिए, यानी except for isolated areas in the Amazon, यानी अगर हम अमेज़न के आइसोलेटेड एरियाज को छोड़ दें या फिर जायरे बेसिन को छोड़ दें, ये एरिया बच जाएंगे, बाकी सारे जो हमारे क्या मॉइस्ट वाले ट्रॉपिकल फॉरेस्ट है वो क्या है खत्म हो जाएंगे। As well as few protected areas within the reserves and park, और वही एरिया बचेंगे जिन्हें हमने क्या है रिजर्व कर रखा है, पार्क है, है ना, प्रोटेक्टेड एरिया, वही हो सकता है बच जाए कुछ, वो भी गिनती के मात्र। देन बात करें इंडिया में, इंडिया में लगभग एक फॉरेस्ट कितना कवर करता है तो 24.39% जो है टोटल जियोग्राफिकल एरिया का कवर करता है ये फॉरेस्ट, ठीक है। देन उसके बाद ये जो कंट्री है यहाँ पे लिखा है एज the thirty three percent जो है इसके एरिया में आपको क्या है, एरिया अंडर द फॉरेस्ट, ठीक है, वो थर्टी थ्री परसेंट क्या है एरिया क्या आता है फॉरेस्ट के अंडर आता है, to meet the ecological and economic needs, ठीक है, जो कि हम इकोलॉजिकल या इकोनॉमिक नीड्स के लिए यूज करते हैं, तो यही इन्हें सब जंगल यूज करते हैं। देन काउजेज जो है डिफॉरेस्टेशन का, तो देखिए क्या है, पहला जो काउज है इंडिया में बात कर रहे हैं हम, ठीक है, over the world in India in general and India in specific, ठीक है, मतलब दोनों की बात कर रहे हैं हम। क्या मेजर काउजेज हैं, तो देखिए क्या है, पहला पॉपुलेशन काउज एक्सप्लोजन। देखिए क्या है, किस तरीके से डिफॉरेस्टेशन होता है। देखिए पॉपुलेशन एक्सप्लोजन होने से क्या होता है कि ह्यूमन बढ़ते हैं, ह्यूमन का पॉपुलेशन बढ़ता है, एंड जो मेजर काउजेज ऑफ डिफॉरेस्टेशन आप, आपका पॉपुलेशन इंक्रीमेंट ही है। देन इसमें क्या लिखा, it poses the major threat to the environment. जैसे जैसे पॉपुलेशन बढ़ता है तो देन हमारे एनवायरनमेंट पे एक तरीके से थ्रेट बना रहता है, ठीक है। और वास्ट एरिया जो फॉरेस्ट का है वो क्या है, लगातार लैंड और एरिया क्या होता है, साफ हो रहा होता है, है ना, क्लियर हो रहा होता है। Reclaim land for expansion of farming land, mining activities, creation of new and expansion of existing, यानी किस तरीके से हम क्या है फार्मिंग लैंड को इंक्रीज करने के चक्कर में, माइनिंग करने के चक्कर में, या फिर क्रिएशन ऑफ न्यू या फिर expansion of existing human settlement के कारण क्या है, और developmental, development of infrastructure like road हो गया, रेलवे हो गया, ट्रैक हो गया, इनमें हम क्या है अपनी जमीनों को, जंगलों को खोते जा रहे हैं। जिस तरीके से पॉपुलेशन ग्रोथ बढ़ रहा है, डिमांड बढ़ रहा है फॉरेस्ट प्रोडक्ट का, जैसे कि टिम्बर हो गया, फायरवुड हो गया, पेपर हो गया, है ना। अगर आपको घर बनाना है तो भाई टिम्बर की तो जरूरत पड़ेगी पड़ेगी, लकड़ी की जरूरत पड़ेगी पड़ेगी, गेट लगेगा उसमें, काफी सारे जो भी, अ, सोफा हो गया, पलंग हो गया, कुर्सी हो गया, सभी क्या है आपके टिम्बर से ही बनते हैं। अ, जलाने के लिए लकड़ी चाहिए हमें, देन पेपर बनाने के लिए लकड़ी चाहिए, काफी वैल्यूएबल प्रोडक्ट है, इनका इंपॉर्टेंस भी ज्यादा है, ठीक है। तो यानी इस तरीके से अगर हम देखें तो हमें क्या है सारी नेसेसिटी एक तरीके से मालूम चलती है, फील होता है जस्ट ट्री हमें कितना कुछ देती है। देन यहाँ पे फॉरेस्ट फायर जो है एक और रीजन है, काउज जो है डिफॉरेस्टेशन का होना, कि जंगल में आग लग जाए देन उससे भी आपका क्या है डिफॉरेस्टेशन देखने को मिलता है। यहाँ पे देख रहे होगे क्रेन किस तरीके से जंगल की कटाई कर रही है, ठीक है। तो जस्ट हम अपनी कमाई के रिसोर्सेज को पूरा करने के लिए, कमाई करने के लिए देन हम क्या है काफी जंगलों को काट देते हैं। यहाँ पे देखिए क्या फॉरेस्ट फायर की बात कर रहे थे हम, तो ये एक अनदर मेजर कॉज है जिससे डिफॉरेस्टेशन होता है। फॉरेस्ट में आपका क्या है, आइदर नेचुरली या फिर ह्यूमन इंड्यूस्ड, यानी नेचुरली कभी-कभी क्या है ह्यूमन द्वारा भी आग लगा दिया जाता है, ये मेजर कॉज है फॉरेस्ट फायर जो कि आपका क्या है जंगल में एक तरीके से डिफॉरेस्टेशन कर रहा होता है। देन ड्राई ह्यूमस जो है और ऑर्गेनिक मैटर क्या है forming a thick cover of the forest floor, क्या है dry humus and organic matter form क्या करता है एक थिक कवर फॉर्म करता है फॉरेस्ट के ऊपर, फ्लोर के ऊपर, जो कि आइडियल कंडीशन होता है फॉर ग्राउंड और केयरलेसली सरफेस फायर, ठीक है। यानी अगर सरफेस में फायर लगाना हो, जलना हो, तो अगर मान लो कि उस पर पत्तियां हैं या वैसे प्लांट के, अ, क्या है, अ, सूखे, अ, घास वगैरह है, जिसके कारण क्या है उसमें आसानी से आग पकड़ सकता है। इसलिए यहाँ पे लिखा है थ्रोइंग बर्निंग सिगरेट, अगर किसी ने क्या है सिगरेट वगैरह फेंक दिया या कुछ भी फेंक दिया इस टाइप का जिससे फायर पकड़ सकता है, देन वो पूरा का पूरा एक तरह से जंगल आग में बदल जाता है। देन यहाँ पे लिखा है crown fire takes place and in densely populated forest where the tree tops may catch the fire heat produced by the constant rubbing against each other. ठीक है, तो क्या होता है, कभी-कभी आपने देखा ही होगा जो क्राउन फायर टेक्स जो है ये कहाँ पे आपको मिलेगा, डेंसली पॉपुलेटेड फॉरेस्ट में, काफी घने जंगल होते हैं वहाँ पे मिल जाएगा। वहाँ पे जो आ, वैसे ट्री होते हैं जो कि एकदम कैसे होते हैं, टॉप पे होते हैं ना, तो वो आसानी से क्या है फायर को कैच कर लेते हैं एक तरीके से, है ना, constant rubbing against each other, एक तरीके से टकराते रहते हैं आपस में, तो देन उससे क्या है काफी हीट जनरेट हो जाता है और एक आ, वैसे टेम्परेचर में पहुँच जाता है, देन उससे आग लग जाती है। देन यहाँ पे फायर जो है डिस्ट्रॉय कर देता है फुल्ली ग्रो ट्रीज को, ठीक है, और इससे क्या होता है resulting in killing and scorching of the seeds, humus, ground flora and animal life. तो आग, जंगल में आग लगने के कारण क्या होता है, जो सीड्स होती हैं वो भी क्या हो जाती है, पक जाती हैं, मैं बोलूँ जल जाती हैं, ह्यूमस हो गया वो भी जल जाता है, एंड देन ग्राउंड फ्लोरा भी क्या हो जाता है, काफी नष्ट हो जाता है, एंड एनिमल लाइफ को भी काफी ज्यादा नुकसान पहुँचता है। ग्रेजिंग हो गया एक तरीके से, एनिमल जो ग्रेजिंग करती है देन उससे भी डिफॉरेस्टेशन हमें देखने को मिलता है। यानी भी लिखा है trampling of the forest soil in the course of over grazing by livestock, ठीक है, एक तरीके से जीवनी चलाने के लिए जो बहुत ज्यादा क्या है ओवर ग्रेजिंग करा दिया जाता है, तो देन उससे क्या है उसका इफेक्ट हमें काफी ज्यादा देखने को मिलता है। Loss of porosity of soil, यानी जो सॉइल के अंदर घास के कारण जो पोरोसिटी बनी होती है, यानी उसमें जो पोर्स प्रेजेंट होते हैं वहां पे हमें लॉस देखने को मिलता है, जिसके कारण सॉइल इरोजन हो गया, डाइवर्सिफिकेशन रिड्यूस हो जाता है एक तरीके से, प्रोडक्टिविटी भी रिड्यूस हो जाती है, एंड देन क्या होता है फर्टाइल फॉरेस्ट एरिया एक तरीके से खत्म सा हो जाता है, रिड्यूस हो जाती है। देन उसके बाद pest pest attack, pest attack भी काफी ज्यादा एक तरीके से काउज है जो कि आपका क्या है डिफॉरेस्टेशन का है। देन यहाँ पे लिखा है पेस्ट डिस्ट्रॉय कर देता है ट्री को, खा के उनकी पत्तियों को, उनके शूट को खा जाएगा, है ना, और कई बीमारियां भी फैला जाता है क्या, क्योंकि उनके जो क्या होते हैं ग्लिया होते हैं, अब मैं बोलूँ एक तरीके से जस्ट उससे जिससे कि वो सक वगैरह कर रहे होते हैं या फिर खा रहे होते हैं, तो काफी उसमें क्या होते हैं माइक्रो ऑर्गेनिज्म जो, जो कि एक तरीके से वायरस हो गया, माइक्रो ऑर्गेनिज्म होते हैं जो कि काफी डिजीज से भी इंपैक्ट कर देता है। देन उसके बाद हम कॉन्सिक्वेंसेस की बात करें डिफॉरेस्टेशन की, तो देखिए क्या है फॉरेस्ट आपका क्या है क्लोजली रिलेट करता है क्लाइमेट को, बायोलॉजिकल एक्टिविटी या डाइवर्सिटी या फिर वाइल्ड एनिमल्स को या क्रॉप को या मेडिसिनल प्लांट्स को। लार्ज स्केल डिफॉरेस्टेशन जो है एक तरीके से फार रीचिंग कॉन्सिक्वेंस है, एक तरीके से ऐसा नहीं है कि भाई तुरंत ही ये हो जाए, काफी लंबा समय भी लगता है। देखिए क्या है habitat destruction of wild animal, देखिए कॉन्सिक्वेंसेस की बात करें एक तरीके से क्या है कि मान लीजिए कि अगर डिफॉरेस्टेशन होता है तो उसके बाद में स्थिति क्या होगी, तो एक तरीके से हैबिटेट का डिस्ट्रक्शन हो जाएगा, वाइल्ड एनिमल्स का भाई जंगली जानवरों का घर क्या है, उसका जंगल ही है। अगर जंगल खत्म हो जाएँगे तो वो कहाँ रहेंगे, बेघर हो जाएँगे ना। Tree using animals are deprived and food and shelter, ठीक है। ट्री जो है आपका एनिमल द्वारा क्या है, फूड एंड और शेल्टर के लिए यूज किया जाता है, तो वो चीज उनको नहीं मिलेगा तो क्या होगा, काफी नुकसान होगा। Then increase soil erosion due to the reduction of vegetation cover, जैसे वेजिटेशन कवर हट जाएगा जंगल से तो देन वहाँ पे आपका सॉइल इरोजन भी क्या हो जाएगा, इंक्रीज हो जाएगा, ठीक है। तो then due to reduction of vegetation cover, जैसे ही रिडक्शन होगा वेजिटेशन कवर का तो सॉइल इरोजन क्या हो जाएगा, इंक्रीज हो जाएगा। देन उसके बाद लिखा है रिडक्शन हो जाएगा oxygen liberated by the plants, ठीक है। ऑक्सीजन जो लिबरेट होता है पाक, पाकिस्तान कह रहा हूँ, प्लांट द्वारा लिबरेट होता है, तो वो भी आपका क्या है, रिडक्शन हो जाएगा थ्रू फोटोसिंथेसिस, ठीक है। फोटोसिंथेसिस के थ्रू जो भी आपका ऑक्सीजन लिबरेट होता है। देन उसके बाद इंक्रीज हो जाएगा, increase in pollution due to the burning of wood and due to the reduction of carbon dioxide fixation by plant, ठीक है। तो एक तरीके से पॉल्यूशन इंक्रीज हो जाएगा, क्यों, लकड़ी जब जलेगी, जलाई जाएगी तो देन क्या होगा, काफी ज्यादा पॉल्यूशन होगा, क्योंकि भाई जो पॉल्यूशन है, कार्बन डाइऑक्साइड है जो कि प्लांट द्वारा सिंक सिंक किया जाता है, एक तरह से रिडक्शन आ जाएगा उसमें कार्बन डाइऑक्साइड के फिक्सेशन में, जो कि प्लांट द्वारा जो होता है वो क्या हो जाएगा, काफी ज्यादा रिडक्शन आ जाएगा। देन उसके बाद हम बात करें पांचवा टॉपिक जो इसमें कह रहा है, डिक्रीज हो जाएगा क्या, अवेलेबिलिटी ऑफ फॉरेस्ट प्रोडक्ट, ठीक है। मतलब जो फॉरेस्ट से हमें जो प्रोडक्ट मिलता है उसमें भी हमें कमी देखने को मिलेगी, लॉस ऑफ प्लांट हो जाएगा, एनिमल माइक्रोबियल डाइवर्सिटी का भी लॉस होगा, and scarcity of fuel, food and deterioration in economy and quantity the food of life, sorry quality of life of people and residing near forest, ठीक है। जो भी हमारी जो जंगल के इर्द गिर्द जो एक तरीके से हमारी क्वालिटी ऑफ लाइफ है वो जस्ट एक तरीके से डिस्ट्रॉय हो जाएगी, एक तरीके से नुकसान काफ़ी ज़्यादा होगा, ठीक है। क्योंकि नॉर्मल से नॉर्मल जो हमारी नीड है हमारी वो क्या है, जंगल द्वारा ही एक तरीके से फुलफिल होती है, ठीक है, फॉरेस्ट के द्वारा ही फुलफिल होती है, by the fulfil fulfil by the forest, ठीक है। तो देन यहाँ पे लिखा है lowering of the water table due to the run off and resultant increase use of underground water, ठीक है। जिस तरीके से क्या होगा कि ये जो पेड़ वगैरह कट जाएँगे तो देन क्या होगा, वाटर वगैरह भी आपका क्या अंदर तक जल्दी सोख नहीं पाएगा, रन ऑफ एक तरीके से क्या होगा due to more run off, यानी पानी क्या होगा ठहरने के मतलब एक तरीके से ग्राउंड वाटर रिचार्ज होने की जगह जस्ट वो क्या है बह जाया करेगा, रन ऑफ हो जाया करेगा, है ना। तो इससे भी आपका क्या है ग्राउंड वाटर में कमी आता हुआ दिखेगा। Rise in carbon dioxide level air due to the burning of vegetation, अगर वेजिटेशन जलता है तो देन क्या है कार्बन डाइऑक्साइड भी राइज होगा। देन उसके बाद Global Warming बढ़ेगा एंड उसके बाद आइस कैप्स जो है हमारे हिमालय के ऊपर इस तरीके से आइस कैप्स जो बने हैं, ग्लेशियर बने हैं, वो धीरे धीरे क्या होंगे, पिघलने लगेंगे। अब वो पिघलेंगे तो फ्लड आएगा, अब फ्लड आएगा तो कोस्टल एरियाज भी आपके क्या हो जाएँगे, डूब जाएँगे। यानी आपके समुद्र का जलस्तर जब बढ़ेगा तो क्या होगा, बहुत सारे हमारे आइलैंड हैं जो कि क्या है वो डूबने की स्थिति में आ जाएँगे, है ना, क्योंकि समुद्र का जलस्तर बढ़ेगा इसलिए। देन यहाँ पे एस क्यू टू दे सकते हैं आप, यहाँ पे कह रहा है फिल इन द ब्लैंक्स को पूरा करना है। यहाँ पे in India forest cover dash percentage of the total geographical area, तो कितना परसेंटेज वो कवर करता है, तो यहाँ पे लिखोगे ट्वेंटी थ्री पॉइंट नहीं ट्वेंटी फोर पॉइंट।
थ्री थ्री परसेंट क्या है टोटल ज्योग्राफिकल एरिया को कवर करता है। But the country needs, country को कितनी जरूरत है, तो यहाँ पे, अरे मैं क्या लिख रहा हूँ यहाँ पे, यहाँ पे हो जाएगा ट्वेंटी फोर, ठीक है, ट्वेंटी फोर परसेंट क्या है टोटल ज्योग्राफिकल एरिया है। और कंट्री को जरूरत कितनी है हमें कि भाई और कितने जंगल चाहिए, तो यहाँ पे थर्टी, थर्टी थ्री परसेंट हमारा क्या है जंगल होना चाहिए, है ना, जो कि हमारे पास नहीं है हमारे इकोनॉमिक नीड्स के अकॉर्डिंग, हमारी आबादी इतनी बड़ी है। देन यहाँ पे लिखा है dash take, dash fire takes place the densely populated forest. तो यहाँ पे कौन से फायर, यहाँ पे लिखोगे क्राउन फायर, ठीक है, क्राउन फायर जो है वो डेंसली पॉपुलेटेड फॉरेस्ट में होता है, ज्यादातर देखने को मिलता है। देन डिफॉरेस्टेशन जो है लीड करता है रिडक्शन इन दी, अ, किसकी, ओ टू लिबरेशन, ठीक है, यहाँ पे क्या है ओ टू लिबरेट नहीं हो पाता है, और एंड देन क्या है लिबरेटेड बाय प्लांट्स थ्रू, किसके थ्रू होता था, तो फोटोसिंथेसिस के थ्रू, है ना, फोटोसिंथेसिस। देन उसके बाद हम बात करेंगे impact of mining and dam, किस तरीके से माइनिंग और डैम या फिर बिल्डिंग, अ, जो भी हम बना रहे हैं, मतलब डैम बना रहे हैं, माइनिंग बना रहे हैं, उस पर एनवायरनमेंट पे किस तरीके से इंपैक्ट पड़ता है, फॉरेस्ट पे या फिर बायोडाइवर्सिटी पे किस तरीके। देखिए क्या है कि जिस तरीके से हम टिम्बर का एक्सट्रैक्शन कर रहे हैं, माइनिंग कर रहे हैं, कंस्ट्रक्शन कर रहे हैं, डैम बना रहे हैं, इनवेरिएबल पार्ट्स, किसी भी जगह पे हम क्या है डैम बना दे रहे हैं, है ना। Needs of developing country like India, जैसे कि अगर हम बात करें इंडिया की, तो इंडिया की ये सारी चीजें जरूरत भी है, ठीक है, टिम्बर को एक्सट्रैक्ट करना, माइनिंग करना, कंस्ट्रक्शन करना, एंड देन क्या है डैम बनाना, है ना, ये सारी चीजें क्या है जो भी डेवलपिंग कंट्री होती है वो उनकी इकोनॉमी को बढ़ने के लिए, आगे बढ़ने के लिए काफी जरूरी होता है कि वहाँ पे ज्यादा से ज्यादा ये सारी डैम हो, कंस्ट्रक्शन होता रहे, माइनिंग होता रहे, काफी ज्यादा जरूरी होता है। अनफॉर्चुनेटली, अनफॉर्चुनेटली जो फॉरेस्ट है वो लोकेट किधर एरिया में होता है, तो वहाँ पे होता है जहाँ पे आपका रिच मिनरल रिसोर्सेज होते हैं, समझ रहे हो ना, यानी जो फॉरेस्ट है आपका उस जगह पे लोकेटेड है जहाँ पे रिच मिनरल रिसोर्सेज दबा हुआ है। और ये जो मिनरल बेस्ड इंडस्ट्री है जैसे कि आपका iron, steel, aluminium and refineries, ये सारी चीजें जो है, ये सारी चीजों को, अ, मतलब, अ, क्या है जरूरत पड़ती है इसमें, अ, क्या कहते हैं उसे, आयरन ओर हो गया, स्टील बनाने के लिए आयरन ओर की जरूरत होती है, एल्युमिनियम, बॉक्साइट की जरूरत होती है, ये सारी चीजें जंगलों में ही मिलती है यहाँ पे, है ना, तो इन्हीं एरियाज में मिलती है। Out of the top mineral producing, producing district in the country, हमारे कंट्री में वैसे डिस्ट्रिक्ट की बात करें जो कि टॉप प्रोड्यूसिंग है, almost half of the district, यानी क्या है पूरे, अ, डिस्ट्रिक्ट में से आधी डिस्ट्रिक्ट जो है वो प्रीडोमिनेंटली ट्राइबल डोमिनेटेड है, यानी वैसा एरिया जहाँ पे क्या है ट्राइबल एरिया ज्यादा है, है ना, वहाँ पे जहाँ से हम क्या है ये सारे माइंस लगा रखे हैं, या मैं कहूँ, अ, हम ये रेयर मेटल्स या फिर क्या कहते हैं आयरन वगैरह का हम जहाँ पे एक्सट्रैक्शन करते हैं। एवरेज फॉरेस्ट की बात करें वो कवर करता है इस डिस्ट्रिक्ट को अट्ठाईस परसेंट तक, है ना। एंड और उसके बाद क्या लिखा है, जो क्या है much more than the national average of 20.9 percent क्या है centre of science for environment 2008 यानी जो एवरेज नेशनल एवरेज है उससे कई ज़्यादा देखने को मिलता है, ठीक है। यानी फॉरेस्ट जो है यहाँ पे कवर करता है the steep of the embankments of the river valleys, यानी फॉरेस्ट कहाँ कहाँ पे आपको ज़्यादातर मिलता है, वहाँ पे जहाँ पे आपकी नदी के किनारे हो गए, है ना, वहाँ पे काफ़ी ज़्यादा वैलीज वगैरह डेवलप होती है। देन उसके बाद ideally suited suited develop hydel and irrigation project, ठीक है, जो भी हाइडल और इरिगेशन प्रोजेक्ट है इन एरिया में काफ़ी ज़्यादा सूटेबल होता है। यानी अगर हमें डैम लगाना है, जैसे कि आपने टेहरी डैम के बारे में सुना ही होगा, काफ़ी ज़्यादा विरोध हुआ था, ठीक है, टेहरी, है ना। ये टेहरी डैम किस एरिया में है, तो जस्ट ये उत्तराखंड में है, और ये उत्तराखंड में होने पे काफ़ी ज़्यादा इस पे विवाद हुआ था, क्योंकि वो जो एरिया था पूरा ट्राइबल जोन था, वहाँ पे काफ़ी लोगों को माइग्रेट करना पड़ा टेहरी डैम बनाने के लिए। तो यानी क्या है, काफ़ी ज़्यादा सुटेबल आपको एरिया वहीं मिलेगा जहाँ पे वैलीज होती हैं। क्या होती हैं, ऊंचे ऊंचे पहाड़ होते हैं, अब पहाड़ के बीच में आपका क्या है, जस्ट स्पेस बन जाता है। अगर हम इस पे अगर इस तरीके से वॉल बना दे तो देन क्या है, यहाँ पे एक कटोरा नुमा शेप हो जाता है, जस्ट अ बाउल हो जाता है, जिसमें क्या है पानी हमारा स्टोर हो जाता है। तो यानी वैसे ही रीजन अगर इस टाइप का अगर हमें एनवायरनमेंट मिल जाए तो देन हम क्या है वहाँ पे hydro power project, irrigation project हम लगा सकते हैं। देन इसके बाद हमें क्या जरूरत है, यहाँ पे क्या लिखा है, Thus, there is a constant conflict interest between the conservation and development, ठीक है। तो हमें क्या लगातार हमें इस तरीके का कॉन्फ्लिक्ट मतभेद देखने को मिलता है, जिसमें कि आपका एक तरफ बोलते हैं कि भाई कंजर्व करो, फॉरेस्ट को कंजर्व करो, और एक तरफ बोलते हैं लोग कि नहीं हमें तो भैया डेवलपमेंट चाहिए, डेवलपमेंट होगा तभी देश आगे बढ़ेगा। तो किसकी सुने क्या नहीं सुने, यहाँ पे लिखा है what need to be understood that the long term ecological gain can not be sacrificed by the short term economic gains, ठीक है। तो यहाँ पे लिखा है कि मतलब what need to be understand, मतलब हमें क्या चीज समझने की जरूरत है जिसमें कि हम जो लॉन्ग टर्म इकोलॉजिकल गेन जो है वो क्या, मतलब एक तरीके से सेक्रीफाइस ना कर सके शॉर्ट टाइम इकोनॉमिक गेन। यानी जो भी हम इकोनॉमी है आ, आज हम इंक्रीज करें, कल हमारा क्या हो सकता है इकोनॉमी नीचे भी जाएगा, है ना। तो यानी हम इकोनॉमी क्या है आपका शॉर्ट टाइम है, लेकिन हम बात करें इकोलॉजी की तो इकोलॉजी आपका लॉन्ग टाइम है। अगर आज हम अपनी इकोलॉजी को संभाल के रखते हैं तो देन हमारा क्या है वो आगे भी चल के हमें क्या है एक ना एक तरीके से आ, हमें फायदा ही पहुंचाएगी, है ना। लेकिन हम क्या है अनफॉर्चुनेटली हम क्या करते हैं, हम डिफॉरेस्टेशन इस चक्कर में करते जाते हैं, हम इकोनॉमिक गेन पे ज्यादा ध्यान देते हैं। देन उसके बाद लिखा है this forest were developed project and plan can be displace the thousand of tribal and their homes, ठीक है। तो मैंने जैसे बताया था कि जब भी कोई डैम वगैरह इस तरह का प्रोजेक्ट होता है तो देन काफी सारी ट्राइबल कम्युनिटीज को वहां से डिस्प्लेस किया जाता है, एक तरीके से प्लान बनाया जाता है, डेवलपमेंटल प्रोजेक्ट, है ना। देन फ्लड हो गया, ड्रॉट हो गया, लैंडस्लाइड हो गया, एक तरीके से ये सारी चीजें क्या है मोर प्रिवेलेंट होते हैं इस एरिया में, ठीक है। बाढ़ आना, ड्रॉट आना, ये सारी चीजें काफी कॉमन सी होती है एक तरीके से। एंड यहाँ पे फॉरेस्ट जो है are the repository of the invaluable gifts of the nature. और आप सभी को मालूम होगा कि जो फॉरेस्ट है वो एक तरीके से एक इनवैल्यूएबल, मतलब उसमें क्या है कि हम उसको एक तरीके से वैल्यू नहीं लगा सकते, इतना मतलब ज़्यादा हमारे लिए इंपॉर्टेंट है नेचर द्वारा जो गिफ्ट मिला हमें। यहाँ पे बायोडाइवर्सिटी जो है वो क्या है, डिस्ट्रॉय कर देते हैं हम। एंड then क्या है, यहाँ पे स्पीसीज हो गए, है ना, बिफोर नोइंग देयर सिग्निफिकेंस, हम उनके सिग्निफिकेंस और उसके बेनिफिट के जाने बगैर ही हम उसको क्या एक तरीके से डिस्ट्रॉय कर देते, खत्म कर देते हैं ना। This species could be having marvellous economic और मेडिकल वैल्यू। हो सकता है कि उनमें से कुछ स्पीसीज प्लांट की या एनिमल की स्पीसीज जो क्या हो मार्वेलस इकोनॉमिक या फिर मेडिकल वैल्यू वाली हो जो है ना, और हम क्या है डिफॉरेस्टेशन करके हम क्या है उनको मार दे रहे हैं एक तरीके से, है ना। Store house of species which are evolve over the one million of year in single stroke, यानी एक ही स्ट्रोक में हम क्या है, यानी मिलियन ऑफ ईयर जो उस, अ, क्या कहते हैं इकोलॉजी को बनने में लगा है ना, स्टेयर हाउस को बनने में लगा, उसको हम क्या एक झटके में हम खत्म कर देते हैं। देखिए क्या है कि ये सारे, अ, जो हम डेवलपमेंटल प्रोजेक्ट लगाते हैं या फिर डेवलपमेंट करते हैं तो देन किस तरीके से हमारे इफेक्ट पड़ता है ट्राइबल पॉपुलेशन पे या फिर उनके राइट्स पे, जो उनका राइट होता है जंगल के ऊपर अधिकार होता है उन पे राइट पे किस तरीके से इम्पैक्ट पड़ता है। देखिए क्या है, अ, poverty amidst plenty natural is bountiful but tribal are poor, ठीक है। एक तरीके से पॉवर्टी हो गया, एडमिस्ट प्लेंटी यानी नेचर एक तरीके से बाउंटीफुल है बट ट्राइबल क्या है, पुअर है, है ना। ये स्टेटमेंट एक्सप्लेन करा, करता है कि जो कंडीशन है, अ, है मेजोरिटी ऑफ ट्राइबल पॉपुलेशन की हमारी कंट्री में, जो कि काफी ज्यादा दयनीय स्थिति एक तरीके से है ना, मतलब वो हमारी तरह इस तरीके से, अ, क्या कहते हैं, एक उनके पास इस तरीके से बेड नहीं होता, बढ़िया टीवी नहीं होती, फोन नहीं होता, है ना, काफी एक तरीके से पिछड़े टाइप होते हैं। तो देन बात करें ट्राइबल डोमिनेटेड एरिया जो हमारी कंट्री में है, वहाँ पे आपको रिच फॉरेस्ट कवर मिलेगा, मिनरल बेयरिंग एरियाज भी हैं जहाँ पे काफी ज्यादा मिनरल एक्सट्रैक्ट होता है, then significant number of water sets भी हैं, रिवर भी है, है ना। और उसके बाद ये सारी चीजें क्या है, फूड, मेडिसिन और उससे जुड़े प्रोडक्ट हमें प्रोवाइड कराते हैं जो कि आपके ट्राइबल पीपल के लिए होता है। मोस्टली अगर हम बात करें वो जो भी ट्राइबल पीपल के लिए नीड हो देन वो वहाँ से एक्सट्रैक्ट कर सकते हैं। और एक तरीके से प्ले करते हैं vital role in life of economy of tribe, ठीक है। जो भी इकोनो, अ, क्या कहते हैं ट्राइब है उसके लाइफ के लिए, इकोनॉमी के लिए काफी ज्यादा उनके लिए हेल्पफुल होता है ना, क्योंकि भाई उनके यहाँ मार्केट नहीं होता कि एक बाजार में गए और वहाँ पे सारा सामान मिल गया, भाई उनको सारे सामान जंगल से इकट्ठे करने पड़ते हैं, ठीक है। एक वहाँ पे शॉपिंग कॉम्प्लेक्स नहीं होता ट्राइब्स के लिए। तो देन उसी तरीके से यहाँ पे कहा जा रहा है जस्ट, अ, एक तरीके से जो इकोनॉमी जो है डिपेंडेंसी है उनकी जंगल पे, अ, एक तरीके से निर्भर होती है। देन यहाँ पे लिखा as mention in the previous section, जैसे कि प्रीवियस सेक्शन में मेंशन था कि जो डेवलपमेंटल एक्टिविटीज हो गई जैसे कंस्ट्रक्शन ऑफ डैम हो गया, माइनिंग हो गया, establishment of mineral based industries हो गया, है ना, या फिर एलिनेट, यहाँ पे लिखा है एलाइनेटेड ट्राइबल पीपल, अ, क्या है फ्रॉम, अ, देयर ओन लैंड, ठीक है, जिन्हें क्या है ये कहाँ पे होता है, तो जहाँ पे ट्राइबल पीपल रहते हैं उनको ये सारी चीजें अपनी जमीन को दे के मतलब एक तरीके से गवा के ये सारी एक्टिविटीज को करवाना पड़ता है। यहाँ पे लिखा है alienation of deprived them, uh, their livelihood, उनकी एक तरीके से लाइवलीहुड सी छिन जाती है।
मोस्ट ऑफ जो, अ, क्या है, मोस्ट ऑफ, अ, देम आर क्या है, dependent upon the natural resources. ज़्यादातर जो ट्राइब्स है वो नेचुरल रिसोर्सेज पे डिपेंडेंट है, है ना, और एक तरीके से इनफॉर्मल इकोनॉमी का पार्ट है, है ना, उनका जो नेचुरल रिसोर्सेज है इनफॉर्मल। हम बात करें फॉर्मल, अ, इकोनॉमी की, तो जो हमारे देश में जिनका हमें हमारे पास डेटा है एक तरीके से, है ना, हम उनको काउंट कर रहे हैं, वो फॉर्मल इकोनॉमी हो गई। लेकिन हम बात करें ट्राइबल इकोनॉमी की, तो ट्राइबल एक तरीके से इनफॉर्मल इकोनॉमी है, वो जस्ट हम उनको काउंट नहीं करते हैं, वो अपने हिसाब से ही वो अपना जो भी सेटलमेंट वगैरह है, जो भी अपना काम धाम या फिर लेन देन उस, उसी तरीके से चलाते हैं। देन इसका जो नेचुरल रिसोर्सेज है वो बेस्ड होता है इनफॉर्मल इकोनॉमी को, जो कि मोस्टली डिपेंडेंट होता है एग्रीकल्चरल में या फिर सेटल एंड बूम, अ, बूम कह रहा हूँ, झूम खेती जो होती है ना, सेटल एक जगह पे खेती कर रहे हैं या फिर झूम खेती भी होता है। और नॉन टिम्बर फॉरेस्ट जैसे कि एन टी एफ पी जो है, जैसे कि आपका मेडिकल हर्ब हो गया, एडिबल ऑयल हो गया, लीव्स हो गया, फ्रूट हो गया, इन सब पे भी डिपेंडेंसी होता है। इनका जो स्मॉल टिम्बर हो गया या फायरवुड हो गया, ये सारे फॉरेस्ट वुड से ही, अ, फॉरेस्ट से ही प्राप्त किए जाते हैं। देन उसके बाद जो डेवलपमेंट है, है ना, is bound to be affect the agricultural and forest, uh, land which is primary source of their livelihood. ठीक है, जो डेवलपमेंट है, है ना, एक तरीके से, अ, बाउंड होता है, जस्ट इफेक्ट करता है उनके एग्रीकल्चर को एंड फॉरेस्ट लैंड को, है ना, जो कि, जो कि उनका जीवन जीने का एक प्राइमरी सोर्स होता है, है ना। अगर ये चीज़ ना रहे, खेत ना रहे, है ना, अ, फॉरेस्ट ना रहे, तो देन उनको वो कहाँ से अर्न करेंगे, एक तरीके से कहाँ से अपनी ज़रूरतों को, नीड्स को पूरा करेंगे। उनके लिए तो नीड्स या मैं कहूँ दुकान तो शॉपिंग कॉम्प्लेक्स एक जंगल ही है ना, फॉरेस्ट ही है, वो अपनी नीड्स फॉरेस्ट से ही पूरी कर सकते हैं। अगर फॉरेस्ट ही उनको छीन लिया जाए डेवलपमेंट के नाम से, तो देन काफ़ी ज़्यादा क्या हो सकता है, लॉस हो सकता है उनको। डेवलपमेंट प्रोसेसेस जो है एक तरीके से पुश करता है from an informal, informal to a formal economy. Just क्या है कि ये जितने भी ट्राइब्स हैं उनको इनफॉर्मल इकोनॉमी से फॉर्मल इकोनॉमी की तरफ पुश करने की कोशिश करता है। देन इसका मतलब क्या है, तो यानी that is new to them without any preparation, यानी बिना किसी प्रिपरेशन के जस्ट उनको क्या है एक फॉर्मल इकोनॉमी की तरफ ढकेला जाता है। They had dependent on agricultural land and forest both of which are lose to the project. जो वो सब क्या है एग्रीकल्चरल लैंड फॉरेस्ट पे डिपेंडेंट है, वो सारी चीज़ें खो देते हैं इन प्रोजेक्ट्स के चक्कर में, एंड देन रिसीव करते हैं कुछ कंपनसेशन, उनको पैसे वगैरह मिलते हैं ना। It is monetary with the, uh, which, uh, most communities living the informal economy and are no familiar. As mentioned above, the most cases the common po-, property resources are not compensated. हाँ, अब वैसे एरिया हो जहाँ पे क्या है कॉमन, अ, प्रॉपर्टी रिसोर्सेज है, तो वहाँ पे क्या है कंपनसेशन भी प्रॉपरली नहीं मिलता है, है ना। अगर मान लीजिए कि यहाँ मेरा घर है, हाँ, और ये मेरी जमीन ले ली गई, वहाँ पे मैं जंगल में रह रहा हूँ, ठीक है, ये मेरा घर है, यहाँ पे मैंने घर बना रखा है, तो देन क्या है जस्ट कुटिया सा बना रखा है, हट बना रखा है, तो देन क्या है इसका मुझे तो मिल जाएगा कंपनसेशन, लेकिन अगर कॉमन प्रॉपर्टी रिसोर्सेज है जहाँ पे क्या है चारागाह मान लो एक तरीके से, जहाँ पे मैं बकरी चराने आता हूँ और भी बहुत सारे लोग आते हैं, तो देन वहाँ पे आपका क्या है उसका कंपनसेशन आपको नहीं मिलेगा, है ना। Therefore there are need to address this problem. जरूरी है कि भाई इन सब प्रॉब्लम को एक तरीके से एड्रेस किया जा सके, हमारे गवर्नमेंट को ये सारी चीजें पता चल सके, एंड देन एक एक्ट पास किया जाए पार्लियामेंट में जो कि आपका जो स्केड्यूल्ड ट्राइब्स हैं और जो ट्रेडिशनल फॉरेस्ट ड्वेलर्स हैं उनके राइट्स को एक तरीके से प्रोटेक्ट की जा सके, है ना। जैसा कि आपका 2006 में एड्रेस किया भी गया है, एड्रेस दिस एनोमली, है ना, इस चीज को आ, क्या है प्रोटेक्ट करा भी गया है। देन इसके बारे में आप चाहो तो पढ़ सकते हैं scheduled tribes and other traditional dwellers act के बारे में, ठीक है। ये पूरा का पूरा आप चाहो तो पढ़ सकते हैं, ठीक है, ठीक है, मैं नहीं बताऊंगा इसके बारे में, आप पढ़ लेना। देन इसके बाद यहाँ पे लिखा है एनटीएफपी, तो एनटीएफपी क्या होता है, नेम एनी फोर क्या है non timber based forest product के बारे में बताना है, ठीक है। तो आपका क्या क्या हो सकता है बताइए, मेडिसिनल, मेडिसिनल प्लांट्स हो सकता है, मेडिसिनल हर्ब्स या प्लांट्स कह सकते हैं, ठीक है। और क्या कह सकते हैं, टिम्बर कह सकते हैं, नहीं नहीं नॉन टिम्बर का है ना, नॉन टिम्बर। और और क्या कर सकते हैं इसमें हम, एडिबल ऑयल्स कह सकते हैं, एडिबल ऑयल्स कह सकते हैं, फ्लावर कह सकते हैं, बहुत सारी चीजें हो गई जो कि आपका एक तरीके से नॉन टिम्बर यानी बिना लकड़ी वाला उद्योग है जो कि आपके फॉरेस्ट प्रोडक्ट होते हैं। देन एनटीएफपी का फुल फॉर्म क्या होता है, तो एनटीएफपी का फुल फॉर्म पूछा है, नहीं एनटीएफपी में जो आते हैं, एनटीएफपी तो ये हो गया ना non timber forest product, okay ठीक है। देन उसके बाद लिखा how do forest right act 2006 enable the tribal and other forest dweller in the strengthening conservation of the forest and while ensuring the livelihood and food security. तो ये क्या कहता है, जो 2006 में जो एक्ट लाया गया एक तरीके से जो अनेबल करता है ट्राइब्स के एक्ट को, जो फॉरेस्ट ड्वेलर हैं वहाँ के जो मालिक हैं, जस्ट ट्राइब ही तो फॉरेस्ट के ड्वेलर्स हुए, मालिक एक तरीके से है ना, तो उसको किस तरीके से स्ट्रेंथन करता है और कंजर्वेशन करता है फॉरेस्ट का, इंश्योर करता है उनके लाइवलीहुड को, फूड सिक्योरिटी को, तो क्या बताता है उसमें। तो देखिए क्या है, एक तरीके से शेड्यूल ट्राइब जो है यहाँ पे जो ये एक्ट जो है जो पारित करा जाता है, देन वो एक तरीके से जस्ट वो रिस्पॉन्सिबिलिटी बताता है अथॉरिटीज वगैरह को, है ना, कि हम किस तरीके से सस्टेनेबल यूज कर सकते हैं, है ना, कंजर्वेशन कर सकते हैं, बायोडाइवर्सिटी का मेंटेनेंस कर सकते हैं, ecological balance and then strengthen करने के लिए एक तरीके से इंश्योर करने के लिए उनके लाइवलीहुड को, है ना, कि भाई इनके लाइवलीहुड को बिना इनके परमिशन के हम नहीं एक तरीके से टेक ओवर कर सकते हैं, चाहे कितना भी बड़ा डेवलपमेंटल प्रोजेक्ट हो आपका, बिना इनके क्या है सहमति के हम क्या क्लियरेंस नहीं दे सकते। आप चाहो तो इनके बारे में पढ़ोगे तो देन आपको मालूम चल जाएगा, ठीक है। इसके बारे में मैं नहीं बताऊँगा। देन उसके बाद यहाँ पे देखिए conservation and management of forest resources, तो किस तरीके से हम कंजर्वेशन कर सकते हैं और मैनेजमेंट कर सकते हैं Forest Resources का, तो इसके बारे में यहाँ पे एक्सप्रेस किया गया है। देखिए क्या है, जैसे कि इंक्रीज हो रहा है हमारे एक्सप्लॉयटेशन में, किस तरीके से हम फॉरेस्ट को एक्सप्लॉइट कर रहे हैं, timber, firewood and other products को हम एकदम धड़ल्ले से निकाल रहे हैं without putting adequate efforts to regenerate them, ठीक है। इनको हम रीजनरेट करने की कोशिश नहीं कर रहे हैं और क्या है हम निकाले जा रहे हैं, निकाले जा रहे हैं, निकाले जा रहे हैं। तो एक तरीके से फॉरेस्ट जो है आपका known to be fast disappearing, और ये क्या है जल्दी क्या है एक तरीके से डिसअपियर होना शुरू हो जाता है, एक गायब होना शुरू हो जाता है। तो देन क्या होगा, इसके बाद हमारा एनवायरमेंटल इम्बैलेंस देखने को मिलेगा। एंड उसके बाद क्या है, फॉर एग्जांपल बात करें तो यहाँ पे रेन वाटर जो है lost as run off which flows over the mountain slope and checks off and the causing flood, ठीक है। देखो क्या होता है कि जैसे पहाड़ों पे से जब नदियां गिरती हैं तो काफी ज्यादा वहां पे पेड़ वगैरह होते हैं, तो जस्ट ये पेड़ क्या करता है, जस्ट इनके रन ऑफ को या कहूँ वेव को क्या है जस्ट कम करने का काम करता है, ठीक है। अगर मान लो कि यहाँ से अगर हम पेड़ ही काट दे, समाप्त कर दे, तो देन पहाड़ों से जब पानी गिरेगा स्लोप से, तो ये क्या है पानी बहुत ही तेजी से आएगा और इतना तेजी से आएगा कि ये जस्ट बाढ़ जैसी स्थिति को भी पैदा कर सकता है, ठीक है। तो ये सारी चीजें देखने को मिल सकता है। Excessive washing away to the top soil, क्या है एक तरीके से टॉप सॉइल को एक तरीके से बहा दिया जाएगा, अ, इन पानी के द्वारा, और जब टॉप सॉइल बह जाएगा तो एक तरीके से लैंड कैसा हो जाएगा, नॉन फर्टाइल हो जाएगा और हमारा क्रॉप यील्ड भी, यील्ड भी क्या हो जाएगा, कम हो जाएगा। It is because of these consequences, तो ये सारी चीजें आपके क्या है, इन्हीं सारी कॉन्सिक्वेंसेस के कारण आपका डिफॉरेस्टेशन होता है। हमें एक स्ट्रॉन्ग, अ, फॉरेस्ट पॉलिसी की जरूरत है, अडॉप्ट करने की जरूरत है by our Indian government protected forest to plant, uh, and to plant more trees, ठीक है। और हमें क्या है ज्यादा से ज्यादा, अ, ट्री को प्लांट करने की जरूरत है। देन यहाँ पे लिखा है some of the conservation measure practices in, uh, India, uh, India and other parts of the world as follows, ठीक है। तो कुछ प्रैक्टिसेस हैं जो कि क्या है हमारे इंडिया में और क्या है अदर वर्ल्ड, मतलब दुनिया के अलग-अलग पार्ट में किया जाता है। देखिए क्या है, तो देखिए क्या है इसमें बात करें increase in area of forest plantation, क्या है कि हम अपने फॉरेस्ट प्लांटेशन के एरिया को इंक्रीज कर सकते हैं। जस्ट वैकेंट स्पेस हो गया है ना वहां पे, या फिर वेस्ट लैंड हो गया, अनयूज लैंड हो गया, वहां पे हम क्या है, या फिर मार्जिनल लैंड, डिग्रेडेड लैंड है ना, या फिर रोड साइड हो गया, रेलवे ट्रैक हो गया, या फिर काउंटर्स हो गया, काउंटर्स हो गया, ये सारे लैंड क्या है सूटेड होते हैं एग्रीकल्चर प्रोडक्शन के। हम वहां पे क्या है एग्रीकल्चरल का प्रोडक्शन कर सकते हैं और जो क्या है वहां पे ट्री भी प्लांट कर सकते हैं, जिससे कि हमारा फॉरेस्ट एरिया क्या हो इंक्रीज हो सकता है। और एक तरीके से जो फॉरेस्ट पे टिम्बर का प्रेशर है, एक तरीके से फुडर का प्रेशर है, फ्यूल वुड का प्रेशर, उसको हम क्या है कम कर सकते हैं। आप देखते भी होंगे खेतों के किनारे बड़े-बड़े यूकेलिप्टस या फिर ऐसे पेड़ लगा दिए जाते हैं जो जल्दी-जल्दी ग्रो करते हैं, है ना, लकड़ियों का आ, क्या है, आ, क्या लिखा था यहाँ पे, फ्यूल वुड का एक तरीके से कमी पूरा करता है यहाँ पे, ठीक है। तो डिफॉरेस्टेशन ऐसे रोका जा सकता है। देन उसके बाद यहाँ पे लिखा है developing alternative resources of promoting the substitute. तो हमें इस तरीके से अल्टरनेटिव सोर्सेज को ढूंढना होगा, है ना, प्रमोट करना होगा उसके सब्स्टिट्यूट को, ताकि एक तरीके से इनका जो एक्सेसिवली यूज है इसको हम रोक सकें। यानी हम क्या है, नेसेसरी हमारे लिए जरूरत है कि हम इसके अल्टरनेटिव्स जाने, फ्यूल्स के अल्टरनेटिव जाने, है ना। जो रॉ मटेरियल का हम जो यूज करते हैं पेपर बनाने के लिए, स्पोर्ट्स गुड बनाने के लिए, या पैकेजिंग, पैकिंग केसेस बनाने के लिए, फर्नीचर बनाने के लिए, इन सब का बिल्डिंग के आ, क्या है बीम्स वगैरह बनाने के लिए, चौखट वगैरह जो बनाते हैं ना, तो देन उसको हम किस तरीके से कम करें, उसका हम कैसे सब्स्टिट्यूट लाएं, रिसर्च बहुत ज़्यादा जरूरी है, है ना, डेवलप कर सके अल्टरनेट सोर्सेज को। और कुछ केसेस में क्या है, प्लास्टिक हो गया, कंपोजिट मटेरियल हो गया, है ना, सक्सेसफुल है एक तरीके से रिप्लेस करना टिम्बर के, है ना। एंड देन प्लास्टिक यूज करने के बाद फिर उसके बाद मिट्टी खराब हो रहा है हमारा। तो मतलब अगर बात करें अल्टरनेटिव सोर्सेज की, तो यहाँ पे काफी हमने क्या कोशिश करी कि हम अल्टरनेटिव सोर्सेज को ढूंढ सके। देन हम और क्या कर सकते हैं, हम इंक्रीज कर सकते हैं एरिया को, फॉरेस्ट एरिया को, है ना, permanently reserve for timber production. और एक तरीके से आ, क्या कर सकते हैं, अगर हम फॉरेस्ट एरिया को बढ़ाएं तो देन हम क्या है आ, एक तरह से रिजर्व कर सकते हैं टिम्बर प्रोडक्शन को, है ना। यानी ज्यादा एरिया होगा हमारे पास जंगल का, तो देन हम ज्यादा से ज्यादा टिम्बर को कलेक्ट कर पाएंगे, ज्यादा से ज्यादा लकड़ियों को कलेक्ट कर पाएंगे। Then most serious impediment of sustainable forest जो है मैनेजमेंट है, यहाँ पे lack of dedication forest specifically specifically set aside for the timber production, ठीक है। यानी यहाँ पे डेडिकेशन की कमी दिखती है। यानी एक बार हमने जैसे क्या है कि सोच लिया कि भाई आज हमें पेड़ लगाना है, पेड़ लगाना है, पेड़ लगाना है, लेकिन क्या करते हैं हम पेड़ लगा देते हैं, देन उसके बाद हम पेड़ को ध्यान भी नहीं रखते कि भाई हमने कभी पेड़ लगाया था, वो मुड़-, मुरझा मुरझा भी जाते हैं ना, मर वर जाते हैं। तो देन कहने का मतलब है डेडिकेशन की कमी होने के कारण हमें क्या है, जो एक तरीके से टिम्बर का प्रोडक्शन हम इंक्रीज कर सकें वो चीज़ नहीं हो पाता है। देन यहाँ पे लिखा है the forest does not have dedicated to long term tenure for the timber production, then no incentive to care for the long term interest of the forest. देखो और क्या क्या होता है कि जो फॉरेस्ट है एक तरीके से not have a dedicated to long term tenure, ठीक है, वो लंबे समय के टेनवर के लिए नहीं होता एक तरीके से टिम्बर प्रोडक्शन के लिए। यानी अगर हमें जंगल से लकड़ियां चाहिए तो वो लंबे समय तक हमें नहीं दे सकता है ना। तो यहाँ पे लिखा है then there is no incentive to care for the long term interest of the forest. इसलिए हम क्या है लंबे समय तक हम क्या है उसको एक तरीके से अपने इंटरेस्ट में फॉरेस्ट को नहीं देखते हैं। जैसे कि यहाँ पे कहा एफ ए ओ दो हज़ार एक फाउंड 89% जो फॉरेस्ट है वो क्या है इंडस्ट्रियलाइज कंट्री में आपका क्या है under some from the management but only about 6% जो है डेवलपिंग कंट्रीज में हमें आ, क्या है मैनेजमेंट देखने को मिलता है, ठीक है, किस तरीके से हमें मैनेज करना है, किस तरीके से हमें उसका यूज करना है, ठीक है। यहाँ पे 20% लिखा है Could be set aside but only the timber demand be substantially met the but buffer zones could be established the consolidation the protected areas. तो क्या है, हम बफर जोन वगैरह बना सकते हैं जिससे कि क्या है आपका आ, उस एरिया को हम प्रोटेक्ट कर सके, उस एरिया से हम क्या है टिम्बर एक तरह से कलेक्ट करने ना दें। देन हम क्या कर सकते हैं, एडप्टेशन कर सकते हैं, है ना, सॉरी एडॉप्शन कर सकते हैं और प्रमोशन कर सकते हैं सस्टेनेबल मैनेजमेंट ऑफ फॉरेस्ट के लिए, है ना, कि हमें किस तरीके से सस्टेनेबल मैनेजमेंट करना है फॉरेस्ट के लिए, उसके लिए हम कुछ चीज़ों को एडप्ट कर सकते हैं और कुछ चीज़ों का प्रमोशन भी कर सकते हैं। तो देन यहाँ पे बहुत सारी चीज़ें लिखी गई हैं। देखिए क्या है, हमें अचीविंग मतलब हमें इकोलॉजिकल सस्टेनेबिलिटी को अचीव करना है तो हमें कुछ इकोलॉजिकल वैल्यूज का ध्यान रखना होगा, यानी जैसे कि फॉरेस्ट जो है आपका, है ना, must not be degraded and if possible, मतलब एक तरीके से डिग्रेड नहीं होना चाहिए हमारा जंगल, और कोशिश ये करना चाहिए कि हमें अपने क्या है जंगल को इम्प्रूव करना चाहिए। और यहाँ पे लिखा है this means that the silviculture and management should not be reduce biodiversity. यहाँ पे लिखा है, इसका मतलब ये है कि जो सिविकल्चर होता है, है और मैनेजमेंट हो गया, वो एक तरीके से रिड्यूस नहीं होने देता बायोडाइवर्सिटी को, सॉइल इरोजन को शुड बी कंट्रोल, एक तरीके से कंट्रोल करके रखता है, है ना। देन सॉइल फर्टिलिटी जो है वो भी आपका क्या है लॉस नहीं होता, वाटर क्वालिटी है वो भी एक तरीके से बुरा नहीं होता, and off side the should not should not maintain and the forest health and vitality should be safeguard. ठीक है, तो इसके इससे क्या होता है कि जस्ट हमारा जो जंगल है जस्ट वो मेंटेन रह पाता है, है ना, वहाँ पे जो भी चीज़ें हैं ये सारी जो भी आपकी क्या है फैक्टर्स है वो सारे मेंटेन रह पाते हैं, और फॉरेस्ट का जो हेल्थ है वाइटलिटी है वो एक सेफ गार्ड में रहता है, है ना। एंड मैनेजमेंट जो है एनवायरमेंटल सर्विसेज का वो एक अकेला इकोनॉमिकली और सोशली सस्टेनेबल नहीं होता है ना। अकेला अगर हम बात करें वो इकोनॉमिकली और सोशली सस्टेनेबल हो एनवायरमेंटल सर्विस, यानी अगर मैंने क्या जंगल के लिए काम लगा दिया, भाई प्राइवेट कंपनीज को ऑफर कर दिया कि जाइए आप जंगलों की रक्षा करिए, तो मेरे को ये बताइए कि, कि प्राइवेट कंपनी इस पे क्या ध्यान देगी, है? नहीं देगी ना, क्योंकि उनके लिए इकोनॉमिकली ना वाइबल है ना सोशली उनके लिए ज्यादा इंपॉर्टेंट है, एक तरीके मतलब सस्टेनेबल नहीं है, है ना। तो यहाँ पे क्या है वही चीजें लिखी हैं कि एक तरीके से मैनेजमेंट जो है एनवायरमेंटल सर्विसेज, जो भी एनवायरमेंटल जो सर्विसेज है alone is not economically and socially sustainable, and और क्या क्या हो सकती है, it is not happen unless developing nation reach the stage of development and affluence so that can accommodate the cost doing so. ठीक है, तो देखिए क्या है कि कुछ डेवलपिंग कंट्रीज होते हैं, है ना, तो उनको अपने डेवलपमेंट में ये जो है जंगलों का यूज करना ही पड़ जाता है। अगर वो नहीं करेंगे तो देन क्या होगा, वो जस्ट उसका उसका कुछ ना कुछ कॉस्ट उनका क्या है चुकाना पड़ जाएगा। There are vast areas unused land, हमारे पास क्या है काफी ज्यादा ऐसा एरिया है जहाँ पे हमने लैंड का यूज नहीं करा है वहाँ पे, इसलिए क्योंकि वो डिग्रेडेड है और लो फर्टाइल भी है ना। तो देन क्या है टेक्नोलॉजिकल एडवांसमेंट के जरिए हम क्या कर सकते हैं, हम वहाँ पे लैंड में फिर से प्रोडक्शन इंक्रीज कर सकते हैं, एंड देन उससे क्या हो सकता है एक मेजर प्रायोरिटी हो सकता है, एक significant portion of clear tropical forest will eventually end up the degraded and land of low fertility, है ना। तो यहाँ पे हम क्या कर सकते हैं, uh, मतलब This should be a major priority, मतलब एक मेजर प्रायोरिटी ये होनी चाहिए कि एक सिग्निफिकेंट प्रोपोर्शन होना चाहिए जिसमें क्या है कि हम जो Tropical forest है वहाँ पे हम कट कर रहे हैं, डिग्रेड कर रहे हैं, है ना। तो जस्ट एक फिक्स्ड होना चाहिए, ऐसा नहीं कि हम क्या है अंधाधुंध उसको काटे जा रहे हैं और इसको नष्ट करते जा रहे हैं, ऐसा नहीं होना चाहिए। देन यहाँ पे और लिखा है पांचवा पॉइंट, जो developing a reliable mechanism of information based and regular monitoring, ठीक है। एक तरीके से हमें एक रिलायबल मैकेनिज्म बनाना होगा, इंफॉर्मेशन बेस्ड तैयार करना होगा और रेगुलर उसकी मॉनिटरिंग भी करनी होगी, ठीक है। यानी नॉलेज जो है एक तरीके से कि जंगल के बारे में, कि मतलब जंगल कितना है, कैसे है, एंड देन उसके बाद क्या लिखा है, वेयर इट इज, मतलब ये कहाँ है, ये कहाँ पे रहता है, मतलब स्ट्रेट फॉरवर्ड, मतलब एक तरीके से लोकेशन से लेके हर चीज, कितना अमाउंट है, सब चीज को जानना हमें जरूरी है। और लिखा है however surprisingly this most basic information is not always available. और ये जो बेसिक इन्फॉर्मेशन है, कभी-कभी हम देखते हैं कि हमारे पास ये अवेलेबल ही नहीं होता कि हमारे भाई जंगल में कौन से पेड़ हैं, कैसे पेड़ हैं, कितने पेड़ हैं, हमें ये मालूम तक ही नहीं होता। एक प्रॉपर डेटा जो होना चाहिए वो हमें कमी देखने को मिलती है। It is not possible to properly manage a forest ecosystem without the first understanding it, ठीक है। तो अब किसी भी जंगल को अगर आप मैनेज करने जाओ तो उसको हम तब तक प्रॉपरली मैनेज नहीं कर सकते जब तक हम उसके बारे में सही से जानते ना हो, ठीक है। हम क्या है, रिमोट सेंसिंग टेक्नोलॉजी को बना सकते हैं, है ना, जो कि एक तरह से फिजिबल एंड अफोर्डेबल हो सकता है ना, identify the hotspot of deforestation, ठीक है। हम रिमोट सेंसिंग टेक्नोलॉजीज के, के जरिए हम क्या कर सकते हैं, जस्ट हम एक तरीके से हम हॉटस्पॉट एरिया को हम जान सकते हैं जहाँ पे आपका डिफॉरेस्टेशन ज़्यादा देखने को मिल रहा है, जंगल खत्म जिधर हो रहा है उसमें हम क्या है, हम जंगल को फिर से अफॉरेस्टेशन कर सके। देन उसके बाद क्या है, the international community could, could undertake a monitoring effort that would have intermediate play off, ठीक है। तो इंटरनेशनल, इंटरनेशनल कम्युनिटी को भी एक तरीके से इसमें uh, एक तरह मॉनिटर, मॉनिटरिंग एफर्ट दिखाने होंगे, है ना, इसमें एक तरीके से uh, मध्यस्थता करनी होगी, है ना। एंड उसके बाद क्या लिखा है, priorities fund, priorities to fund a corporate basic monitoring on the rate, location and causes global deforestation and, uh, forest poverty, uh, along with the impacts of project and policy intervention, ठीक है। तो ये सारी चीजों का हमें ध्यान रखना होगा, कोऑर्डिनेशन स्टैब्लिश करना होगा, मॉनिटर कर सकें उस रेट को, उस लोकेशन को, है ना, जहाँ पे भी ग्लोबल डिफॉरेस्टेशन हमें मतलब कहीं भी दुनिया में दिख रहा है उसको हम एक तरीके से मैनेज कर पाए, है ना, फॉरेस्ट पॉवर्टी को हम समझ पाए, ये सारी चीजें हैं। देन उसके बाद हम क्या है, एक पॉलिसी बनाए, देन पॉलिसी के जरिए हम इंटरवेंशन भी उसमें कर सके, है ना। तो ये सारी चीजें हो गई। देन इसमें लिखा है छठा पॉइंट, स्टैब्लिश कर सके एक इफेक्टिव सिस्टम जो कि क्या है, फाइट कर सके फॉरेस्ट फायर के खिलाफ, है ना, क्योंकि जंगलों में आग लग जाती है और कुछ जानबूझ की भी लगाई जाती है, तो उसको हम किस तरीके से लड़ा जाए, किस तरीके से रोका जाए उस पर भी हमें ध्यान देने की जरूरत है। स्ट्रिक्टली इन्फोर्स करना होगा लॉज को जो कि डील करते हो, मतलब एक तरीके से अनऑथराइज्ड कटिंग ऑफ ट्रीज, यानी क्या है इलीगली क्या है कोई बंदा ट्री काटता है तो उसको भी हमें स्ट्रिक्टली डील करना होगा जस्ट लॉ बना के। एंड उसके बाद प्रमोट करना होगा agro forestry and social forestry. देखिए क्या है, जो रूरल पीपल होते हैं वो partly meet their needs for their firewood and small timber as growing fast growing trees planted at the limit of their villages, ठीक है। तो यानी जो रूरल पीपल होते हैं वो पार्टली क्या है अपनी जो जरूरतों के, जो उनकी जो जरूरत होती है फायरवुड का, स्मॉल टिम्बर्स का, वो ग्रो कर सकते हैं, है ना, अ, मतलब अपने आसपास ही वो ग्रो कर सकते हैं, है ना, जिससे कि एक तरीके से within the limits of their village, अपने गाँव के आसपास ही वो क्या है, अ, क्या है ग्रो कर सकते हैं, जो कि जल्दी ग्रो होती है। अलोंग द फुटपाथ हो गया, रोड साइड हो गया, देखते हो गया आप रोड के साइड कुछ भी नहीं लगा होता तो भाई वहाँ पे हम पेड़ लगा सकते हैं ना, अलोंग रेलवे ट्रैक पे लगा सकते हैं। अब वैसे भी आजकल कौन ही फ्यूल के लिए लकड़ियों का यूज़ करता है, मेरे को तो नहीं लगता, जस्ट ज़्यादातर लोग गैस सिलेंडर का ही यूज़ करते हैं, बट अभी भी गाँव में है जहाँ पे यूज़ किया जाता है। तो कुछ इस तरीके से हम क्या है इन चीज़ों को हम, अ, टेक ओवर कर सकते हैं, ठीक है। देन, अ, टेक ओवर कह रहा हूँ, सॉरी, अ, इसको हम डील कर सकते हैं। यहाँ पे लिखा है साइड रोड हो गया, कैनाल हो गया, स्ट्रीम हो गया, बाउंड्रीज हो गया, फील्ड हो गया, इन सब जगहों पे हम क्या है एक तरह से सोशल फॉरेस्ट्री कर सकते हैं, फ्यूल फूडर फॉर, अ, फ्रूट टिम्बर के लिए, है ना, जहाँ पे रिक्वायरमेंट हो लोकल पीपल की उसके अकॉर्डिंग। देन यहाँ पे दसवां जो लिखा है पार्टिसिपेशन, है ना, participatory, uh, forest management and right, ठीक है, किस तरीके से हम पार्टिसिपेट कर सकते हैं फॉरेस्ट मैनेजमेंट और उसके राइट में। तो यहाँ पे लिखा है जितने भी स्टेक होल्डर होते हैं, स्टेक होल्डर उन्हें कहते हैं जो कि क्या है उस एरिया के एक तरीके से एक तरह से मालिकाना हक होता है ना उनको। तो यहाँ पे लिखा है with an interest in the fate of the forest, एक तरीके से उनको भी क्या है जस्ट एक फॉरेस्ट के इंटरेस्ट में एक तरीके से काम करना चाहिए, इन्वॉल्व करना होना चाहिए उनको प्लानिंग में, मैनेजमेंट में और बेनिफिट शेयरिंग में, है ना। जो बैलेंस ऑफ राइट जो है वो कैन बी, अ, क्या है tilted strongly toward the society for the form of publicly owned strictly protected areas, ठीक है। तो जस्ट हमें क्या है, अ, एक तरीके से जो बैलेंस है राइट को एक, एक तरीके से टिल्ट करना होगा स्ट्रांगली किसके, जस्ट सोसाइटी की तरफ, है ना, जो कि एक तरीके से in the form of publicly owned strictly protected areas हो गए ना, जहाँ पे क्या है आपके, अ, लोगों को घुसने नहीं दिया जाता, तो वैसे एरियाज को हमें, अ, एक, एक बैलेंस क्रिएट करना होगा, है ना। देन स्टेट ओनरशिप हो गया, management can be retained but it sustainable timber extraction allowed, ठीक है। एक तरीके से स्टेट को एक तरीके से ओनरशिप देनी चाहिए, मैनेजमेंट बनाना चाहिए, है ना, बना सकता है, जिसमें क्या है वो रिटेन कर सकता है इन सस्टेनेबल टिम्बर एक्सट्रैक्शन को, है ना, जहाँ पे अलाउड है वहाँ पे, मतलब एक तरीके से पूरा प्लानिंग के तरीके से होना चाहिए सारे काम। देन ये लिखा as now much of the world tropical forest state owned but community participation is forest ownership and management need to encourage. ठीक है, यहाँ पे क्या लिखा है, जो वर्ल्ड का जो ट्रॉपिकल फॉरेस्ट है, है ना, जो कि क्या होता है स्टेट ओन्ड होता है, बट कम्युनिटी पार्टिसिपेशन जो उसमें होता है, है ना, फॉरेस्ट के ओनरशिप में और मैनेजमेंट में, उसको हमें क्या ज़्यादा से ज़्यादा इनकरेज करना होगा। ठीक है, एक अकेला गवर्नमेंट संस्था बना दे या क्या कहते हैं फॉरेस्ट रेंजर्स बना दे, उनके द्वारा ये चीज़ें नहीं हो सकती। हमें क्या है वहाँ पे जो ट्राइब्स हैं, जो लोकल लोग हैं, उनका भी पार्टिसिपेशन बढ़ाना होगा, उनको इनकरेज करना होगा इन सब चीज़ों में। और लैंड रिफॉर्म करने की भी जरूरत है, है ना, जो कि एक तरीके से order to address problem of deforestation. ठीक है, जस्ट अगर हमें डिफॉरेस्टेशन को एड्रेस करना है, उसके प्रॉब्लम को, तो हमें लैंड रिफॉर्म करने की भी काफ़ी ज़रूरत है। इसमें लिखा however an endure shift a favour of the peasants of also needed in such reforms to endure. ठीक है, देन उसके बाद हमें क्या है, जस्ट इन्हें भी हमें क्या है अपने पीजेंट्स को, जो किसान वगैरह हैं उनको भी जस्ट इस, इस, इस रिफॉर्म की तरफ क्या करना होगा, उनके फेवर में करना होगा, है ना। देन उसके बाद क्या लिखा है, moreover the rights of indigenous forest dwellers and other depend on intact of the forest must be be upheld. ठीक है, Therefore, the recognition of traditional laws of the indigenous peoples as indigenous right as will uh, will address the conflict between the uh, customary and statutory uh, statutory laws and uh, regulation related to the forest ownership and uh, natural resources of enduring ensuring conservation of forest resources. देखिए क्या कह रहा है यहाँ पे, जस्ट हम यहाँ पे क्या कर सकते हैं कि देखिए जितने भी आपके ट्रेडिशनल लॉज हैं, है ना, जो हमारे क्या है, देखो जंगलों में क्या है, जंगलों का कानून चलता है ना, तो जो भी ट्रेडिशनल लॉज हैं जो कि इंडिजिनस पीपल द्वारा वहाँ पे जो मूल निवासी है, वहाँ पे जो लोगों ने बनाया है उन रूल को, ठीक है, उनको हमें एड्रेस करने की जरूरत है एक तरीके से कि उनके रूल और हमारे रूल में क्या हो, कॉन्फ्लिक्ट ना हो, ठीक है, है ना। हमने कुछ ऐसे प्रावधान कर दिए जैसे कि उनके लिए काफी ज्यादा डिफिकल्ट हो जाए कि भाई हमने क्या बोला कि जंगलों को बिल्कुल ही छेड़छाड़ नहीं करना, और ये चीज हमने क्या है जंगल में रहने वाले लोगों को भी कह दिया, तो देन वो भाई प्रोटेक्ट करेंगे या फिर क्या कहें, जंगल को जो अपना नीड होता है, मतलब जंगल से जो भी नीड होता है उन लोगों को, वो सिर्फ सारे जंगल से कलेक्ट करते हैं और उन्हीं को मना कर दिया जाए, तो देन ये जो एक तरह से कॉन्फ्लिक्ट पैदा करेगा ना। तो जस्ट हमें क्या है उनके इंडिजीनियस राइट को भी सिक्योर करते हुए उनमें एक, अ, एक, एक तरीके से बैलेंस क्रिएट करना है, ठीक है, ओनरशिप के रिलेटेड। देन उसके बाद यहाँ पे लिखा है keeping the view of various state government, और हमें क्या है बहुत सारे जो स्टेट गवर्नमेंट है उनके हमें व्यू पॉइंट को लेना होगा। एंड देन इंडिया में एक तरीके से has been implementing joint forest joint forest management programme, ठीक है, तो सभी स्टेट्स को साथ आके एक तरीके से ज्वाइंट फॉरेस्ट मैनेजमेंट प्रोग्राम बनाना होगा, है ना, उससे सक्सेसफुल होके यहाँ पे बताया जा रहा है इम्प्लीमेंटेशन जो आपका वेस्ट बंगाल में हुआ, हरियाणा में हुआ 1970 के दशक में, यहाँ पे ज्वाइंट फॉरेस्ट मैनेजमेंट प्रोग्राम के जरिए, ठीक है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं यहाँ पे प्लांटिंग पाइन ट्रीज किस तरीके से ये जंगलों में, मतलब ये पाइन ट्रीज लगाए गए स्लोप्स के पास, है ना। तो देख सकते हैं कि काफी ज्यादा यहाँ पे क्या है आपको जंगलों में पाइन ट्रीज देखने को मिल रहे हैं, है ना, माउंटेन के स्लोप्स में।
तो कुछ इसी तरीके से अगर हम फॉरेस्ट मैनेजमेंट प्रोग्राम चलाते हैं, ज्वाइंट फॉरेस्ट मैनेजमेंट प्रोग्राम, तो देन इससे हमें क्या काफी फायदा देखने को मिल सकता है। यहाँ पे लिखा है how can we address the conflict between the customary and statutory laws and regulation related to the ownership and natural resources use, ठीक है। तो इसमें जस्ट आपको कॉन्फ्लिक्ट को डिफाइन करना है, आ, वो भी आप चाहो तो थर्टी वर्ड्स में कर सकते हो, है ना। जस्ट हमें क्या है रिकॉग्नाइज करने होंगे कुछ ट्रेडिशनल लॉज को भी, है ना, जस्ट उनके इंडिजीनियस पीपल के जो राइट्स हैं वो सिक्योर हो सके, ठीक है। ऐसा नहीं है कि अगर हमने, अ, क्या है सिर्फ और सिर्फ स्टैट्यूटरी लॉज ही डाल दिए, डाल दिए उनपे, तो देन क्या होगा, उनपे एक तरीके से जबरन उनको मनमाना हुआ ना, तो हमें उनके कुछ इंडिजीनियस लॉज को भी मानने जरूरी होंगे उनके इंडिजीनियस राइट को, अ, इंश्योर करने के लिए। देन उसके बाद यहाँ पे लिखा है, अ, what is the aim of social forestry. तो सोशल फॉरेस्ट्री का एम क्या होता है, तो जस्ट सोशल फॉरेस्ट्री का एम ये होता है कि जो भी लोगों की नीड्स होती हैं फ्यूल के लिए, है ना, फ्यूल के लिए हो गया या फिर किसी भी चीज़ के लिए, फर्नीचर के लिए, तो देन उसका जो टिम्बर का जो रिक्वायरमेंट है हम क्या है, अ, कहीं और से कर सके हैं, अ, जस्ट हम क्या है इन सभी का जो रिक्वायरमेंट है हम जस्ट हम अपने आसपास से कर सके। तो देन ये वाला एस ए क्यू फोर हो गया। और टर्मिनल क्वेश्चंस क्या है, यहाँ पे डिस्क्राइब करना है three major function of forest resources कर देना आप। Name the four major causes of deforestation, इसके बारे में भी आप लिख ही दोगे कि चार मेजर काउज क्या होता है, है ना। आप कह सकते हो जंगल में आग लग जाना, पेड़ों की जब मतलब इलीगली कटाई करना ज़्यादा से ज़्यादा, और भी बहुत सारी चीज़ें लिख सकते हो, बाढ़ के कारण, है ना, बहुत सारी चीज़ें लिख सकते हो जिससे कि आपका डिफॉरेस्टेशन देखने को मिलता है। डैम का डैम बना देना, उससे भी आपका डिफॉरेस्टेशन होता है। देन यहाँ पे लिखना है फाइव कॉन्सिक्वेंसेस ऑफ डिफॉरेस्टेशन बताना है। देन उसके बाद यहाँ पे कॉन्फ्लिक्ट, वही वाली क्वेश्चन है ये। देन क्या है ये, why is there is a constant conflict in in interest होगा यहाँ पे, इंटरेस्ट, ठीक है, interest between conservation and development, ठीक है। मतलब एक तरीके से कॉन्फ्लिक्ट क्यों बना बना रहता है कि भाई हमें कंजर्व करना चाहिए या फिर डेवलपमेंट करना चाहिए, तो इसका सुटेबल एग्जांपल्स के साथ आपको आंसर देना चाहिए, ठीक है, देना है, हाँ, किस तरीके से हम इन कॉन्फ्लिक्ट्स मतलब क्यों होता है ये, ये आपको बताना है यहाँ पे, है ना। जब भी हम डेवलपमेंट करने जाते हैं तो वहाँ पे क्या है इकोलॉजी का एक तरीके से बोल के देन वहाँ पे क्या है आपका डेवलपमेंटल प्रोजेक्ट रोक दिया जाता है, है ना। तो एक तरीके से कॉन्फ्लिक्ट देखने को मिलता रहता है हमें। देन एक्सप्लेन एनी फाइव, हाँ यहाँ पे आप क्या है टेहरी डैम का भी उदाहरण देके दे सकते हो, ठीक है। टेहरी डैम को बनाने में काफी ज्यादा क्या है लोगों का विरोध फेस करना पड़ा था, ठीक है, लोगों का बहुत ज्यादा वहां पे सपोर्ट नहीं था। देन यहाँ पे लिखा है explain five conservation measure of for forest resources in India, ठीक है। तो किस तरीके से पांच जो मेजर है जिसे हम कंजर्वेशन कर सके फॉरेस्ट को इंडिया में, तो देन आप उसको बताओगे, ठीक है। तो ये ज़्यादा कुछ नहीं है, आप चाहो तो लिखना चाहो तो लिख देना, बाकी तो आप सभी का एमसीक्यू ही आता है एग्जाम में, ठीक है। हम बस बेसिकली क्या है, हमें सारे पॉइंट्स टॉपिक क्लियर रहे इस चैप्टर के रिगार्डिंग, इसलिए हम इन चैप्टर्स को पढ़ रहे हैं, ठीक है। बाकी और भी है कि आप अपने सोशल अवेयरनेस के लिए भी हमें इन चैप्टर को पढ़ना ज़रूरी होता है, क्योंकि आपका इस सब्जेक्ट से कोई लेना देना नहीं है। आप किसी भी सब्जेक्ट में हो, जस्ट ये आपके सोशल अवेयरनेस में काम आता है, आपकी जो पर्यावरण को लेके जो इमेज है आपके दिमाग में उसको और भी ज़्यादा एक तरीके से इम्प्रूव करने की कोशिश करता है ना। तो then I hope so आप सभी को ये वीडियो अच्छा लगा होगा। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक जरूर कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर दिया, बेल आइकन बटन भी प्रेस कर दीजिएगा साथ ही साथ। एंड और इस जो भी आपको इसमें से समझ में नहीं आया या फिर मुझसे जो भी क्वेरी पूछनी हो देन आप मुझे कमेंट करके बता सकते हैं। और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए। मिलते हैं इसी वीडियो के नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।